Hello everybody, this is your host Asif Taj and आप लोग देख रहे हैं मेरा free flutter bootcamp 2022। मैं आप लोगों को welcome कहता हूं एंड इससे इससे पहले कि मैं आगे जाऊं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा आप मेरे साथ linkedin के ऊपर Connect हो सकते हैं, मेरी कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं codewithasif Taj, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Because आप लोग बहुत सारे प्रॉब्लम्स में स्टक होते हैं, सो मैं यूट्यूब के ऊपर कमेंट्स का रिप्लाई नहीं कर सकता क्योंकि फिल्टर्स हैं, यूट्यूब के जो फ़िल्टर हैं वो आपको इनेबल करते हैं कि आप सिर्फ आ, उन कमेंट्स का रिप्लाई करें जिनको आपने रिप्लाई नहीं किया हुआ है, ठीक है। सो जिसकी वजह से बहुत इशू होता है। तो बहुत सारे लोग मेरी कम्युनिटी में आते हैं एंड कम्युनिटी में ये फ़ायदा होता है कि आप लोग तमाम मिलकर एक दूसरे की हेल्प कर देते हैं, ठीक है। So let's move ahead and मैं आपको ओवरव्यू देता हूँ कि हम आप इस चैप्टर में क्या सीखेंगे। So that this is chapter 9 and chapter 9 जो पहले चैप्टर 9 अगर आपके साथ मैंने Road map share किया हुआ है, अब इसको मैंने अपडेट कर दिया, अगर आप इसको चेक कर लें तो यहाँ पर मैंने एक और चैप्टर ऐड किया है, that is shared preference. अब मैंने shared preference को क्यों ऐड किया है? Shared preference को मैंने इसलिए यूज़ किया। अब शेड शेड प्रेफरेंसेस क्या होती हैं उसके बारे में मैं आपको बाद में बताता हूँ वो क्या होती हैं, ठीक है। बट बेसिक पॉइंट ये है जिसकी वजह से मैंने इसको ऐड किया वो ये है कि shared preference बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का फिनोमेना है एंड बहुत ही वाइडली यूज कॉन्सेप्ट है मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट में, ठीक है। सो I thought कि हम यहाँ पर चैप्टर जो एपीआई का एपीआई का चैप्टर था पहले, जो एपीआई से रिलेटेड यानी जेसन स्ट्रक्चर से रिलेटेड हमारा चैप्टर 9 था, इसको मैंने शिफ्ट किया टूवर्ड चैप्टर 9 और टूवर्ड चैप्टर 10 और यहाँ पर मैंने चैप्टर 9 ऐड किया जस्ट टू मेक श्योर कि हम लोग बेटर वे में अंडरस्टैंडिंग करें, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो यहाँ पर shared preference में हम सीखेंगे वो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर चैप्टर 10 में यूज़ होते हैं एंड अगेन जो कॉन्सेप्ट चैप्टर 10 में यूज़ होते हैं वो मैंने वहाँ पर चैप्टर 10 में भी एक्सप्लेन किए हैं, लेकिन मैं चाहता था कि हम उससे पहले उन कॉन्सेप्ट्स को प्रैक्टिस कर लें, अंडरस्टैंड कर लें, ठीक है। एंड अंडरस्टैंड करने के बाद जब हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे तो जब हम A P I, A P I वाला चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो आपको उसमें डिफ़िकल्ट नहीं होगा अंडरस्टैंड करने में, आपकी सारी जो डिफ़िकल्टीज़ हैं वो रिमूव हो जाएंगी क्योंकि आपके जो कॉन्सेप्ट्स की जो कॉन्सेप्ट्स होंगे वो आपने सीख चुके होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप Road map का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को प्रोवाइड किया हुआ, अगर आप Road map को ओपन कर लें और जिस तरह आप वीडियो में भी देख सकते हैं, सो Road map में क्लियर कट मैंने यहाँ पर एक चैप्टर 9 ऐड किया है एंड इसकी अगर आप टाइटल देखें तो it says Flutter chapter 9 shared preference multi role based app and multi role based में सिर्फ हमारे पास Admin है एंड यूज़र है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप इसे की पॉइंट्स में देखें तो की पॉइंट्स में सबसे पहले हमारे पास है Splash screen.
अब Splash screen क्या होती है? Splash screen हम बेसिकली उस स्क्रीन को कहते हैं जब आप कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो you see कि आपके पास थ्री सेकंड के लिए या टू सेकंड के लिए फ्रंट पे एक स्क्रीन आती है, लोगो आता है, मोस्ट ऑफ द टाइम आपकी ऐप का लोगो आता है। Facebook को देख लें या व्हाट्सएप आप ओपन करते हैं, व्हाट्सएप का लोगो आ जाता है, या आप Instagram ओपन करते हैं तो Instagram का लोगो आ जाता है, ठीक है। अब वो क्या होती है, वो आपके पास Splash screen होती है। अब Splash screen के बाद फिर हम init, initState function की इंपॉर्टेंस को जानेंगे कि ये कितना इम्पॉ-, इम्पॉर्टेंट है और इसका फ-, इसका फ़ायदा क्या है हमें इस, हमें और हम इसको क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम थोड़ा सा एसिंक फंक्शंस के बारे में स्टडी करेंगे कि एसिंक फंक्शंस क्या होते हैं, Future functions क्या होते हैं, अवेट कीवर्ड क्यों यूज़ किया जाता है। ये future function and await keyword जो है ना वो हर जगह पर हम चैप्टर नाइन में, चैप्टर टेन में यूज़ करेंगे, हर जगह पर चैप्टर टेन में यूज़ करेंगे। सो I thought के why not to give you clear understanding of what exactly, uh, this async function is, this future function is, this await function is, ये बेसिकली हैं क्या और इनकी इंपॉर्टेंस क्या है। सो ये I thought ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। सो इसकी जो बेसिक कोर कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको क्लियर होने चाहिए। अगर वो क्लियर नहीं होंगे तो आगे आपको फ्यूचर में जाके इसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस आप फेस कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपके जो कोर कॉन्सेप्ट्स होंगे वो बिल्ड नहीं होंगे। बेशक आप काम कर लेंगे लेकिन आपको जब कोर कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं होते तो आपकी जो ऐप की क्वालिटी है वो डाउन होगी, ठीक है। अगर डाउन ना भी हो स्टिल आपको ना टाइम लगेगा बहुत सारी चीज़ों से निकलने में, उनको समझने में, ठीक है। सो फिर हम Shared Preferences के बारे में बात करेंगे। अब Shared Preferences क्या होती है? Shared Preference बहुत ही वाइडली यूज फिनोमेना है इन मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट या किसी भी वेब टेक्नोलॉजीज़ में भी यूज़ होती है। मोबाइल एप्लीकेशन आई मीन हर, हर किस्म की टेक्नोलॉजीज़ में यूज़ होती है। सो Shared Preference का फिनोमेना ये है कि Shared Preference, अ, आपको अलाउ करता है कि आप कोई भी डेटा, कोई भी डेटा आप टेम्परेरीली, टेम्परेरीली आप उसको स्टोर कर लें डेटाबेस में, ठीक है। अब वो डेटाबेस क्या होता है, वो आपके पास लोकल फ़ोन की स्टोरेज होती है, ठीक है। आप उस फ़ोन में स्टोर कर लें फॉर द टाइम बीइंग, ठीक है। एंड उस डेटा को फिर आप स्टोर कर लें, ये इनक्रिप्टेड होता है फॉर, फॉर your information, ठीक है। आप जब हम Shared Preference को यूज़ करेंगे तो इसके अंदर जो डेटा स्टोर होता है ये इनक्रिप्टेड होता है। सो आप इसको जाके फ़ोन की डायरेक्टरी में इसको एक्सेस नहीं कर सकते, इवन के इवन दो आप इसको स्टोर कर रहे हैं लेकिन आप इसको एक्सेस नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आप फ़ोन की डायरेक्टरीज में जाएंगे, हाँ आप मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर इसको एज अ डेवलपर एक्सेस कर सकते हैं एंड then आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो इट्स प्रीटी सिक्योर। अब Shared Preferences क्या होती हैं? बेसिकली Shared Preferences ये होती हैं कि Shared Preference में आप, आ, आप जो आपका जो ऐप के अंदर डेटा होता है ना, ठीक है, वो अब हम जब ऐप बनाएंगे तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा, लेकिन मैं ओवरव्यू देता चलूँ। आपकी ऐप का जो डेटा होता है ना, वो डेटा बेसिकली हम स्टोर करते हैं अपनी लोकल स्टोरेज में, ठीक है। अब लोकल स्टोरेज क्या होती है? फ़ोन की स्टोरेज होती है, आपकी डिवाइस की स्टोरेज होती है। सो उस लोकल स्टोरेज में हम उस डेटा को स्टोर करते हैं और फिर उस डेटा को स्टोर करके हम उसकी बेस्ड के ऊपर कुछ एक्शंस परफॉर्म करते हैं, ठीक है। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फंक्शन हम लोग परफॉर्म करते हैं वो ये होता है कि फॉर एग्जांपल अगर एक, अ, फॉर एग्जांपल अगर एक हमारे पास वो है, एक यूज़र है, ठीक है, वो लॉगिन हो गया है। अब हमने ये चेक करना है कि क्या वो जो यूज़र है वो ऑलरेडी लॉगिन है या नहीं। सो हमने इन चीज़ों को चेक करना है, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल अगर साइन अप है तो क्या यूज़र जो है एक एक दफ़ा साइन अप हो चुका है तो हमने क्या उसका डेटा स्टोर कर लिया अपने पास? अगर हमने लोकल स्टोरेज में उसका डेटा स्टोर कर लिया तो क्या फिर हम उसके ऊपर कुछ एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं या नहीं कर सकते? सो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को सिखाऊंगा इस इसमें, ठीक है। इसके अलावा फिर Shared Preferences में आप कितनी टाइप का डेटा स्टोर कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें आप इंटीजर स्टोर कर सकते हैं, स्ट्रिंग्स स्टोर कर सकते हैं, बुलियन स्टोर स्टोर कर सकते हैं। इसके अलावा आप एरेस को भी स्टोर कर, कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह की और तमाम चीज़ों को आप स्टोर कर सकते हैं, वो भी हम देखेंगे example by example. And then last में मैं आपको एक एप्लीकेशन बनाना सिखाऊंगा जो कि मल्टी रोल बेस्ड ऐप होगी। अब मल्टी रोल बेस्ड ऐप हम उन एप्लीकेशंस को कहते हैं जहाँ पर <clears throat> जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर सॉरी यार फॉर दिस, अब इसको मैं कट नहीं करूँगा बिकॉज फिर मुझे इसको ढूंढना पड़ेगा। एनीवेज, मल्टी रोल बेस्ड हम उन एप्लीकेशंस को कहते हैं जहाँ पर फॉर एग्जांपल एक एप्लीकेशन है और एक एप्लीकेशन के अंदर मल्टीपल मल्टीपल उसके ना रोल हैं। और अब रोल क्या होते हैं? सो फॉर एग्जांपल आपने एक एप्लीकेशन बनाई है यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी के लिए, ठीक है। अब यूनिवर्सिटी में आप देखें तो कितने टाइप के एक्टर्स होते हैं। आपके पास टीचर्स होते हैं, आपके पास students होते हैं, एंड देन आपके पास एडमिन्स होते हैं। एडमिन्स मीन्स जो अथॉरिटी जो यूनिवर्सिटी को रन कर रही होती है, एडमिन बॉडी। अब इसमें देखें तो तीन टाइप के रोल आ गए हैं। स्टूडेंट का अपना रोल होगा, एडमिन का अपना रोल होगा, टीचर का अपना रोल होगा। फॉर एग्जांपल स्टूडेंट का ये रोल है कि उसमें अटेंडेंस गेट कर सकते हैं। टीचर का ये रोल है कि वो students के लिए आ, वो students के लिए क्या कर सकता है, वो students के लिए असाइनमेंट्स अपलोड कर सकता है, उनके असाइनमेंट्स को चेक कर सकता है। एडमिन का क्या रोल है? एडमिन जो है वो ओवर ओवरऑल इस पूरे सिस्टम की एक्सेस होती है उसके पास, एंड वो तमाम चीज़ों को मैनेज करता है, ठीक है। लेकिन अब देखें इसके लिए हमने तीन एप्लीकेशंस नहीं बनानी, हमने एक ही एप्लीकेशन में इन तमाम चीज़ों को इंटीग्रेट करना है। तो वो किस तरह से करते हैं, मैं यहाँ पर लोकल स्टोरेज के साथ करके दिखाऊंगा, बट दिस ये जो कॉन्सेप्ट है ना, यही सेम कॉन्सेप्ट आप सर ऑनलाइन भी यूज़ होता है। सो फॉर एग्जांपल आप ए पी आईज यूज़ कर रहे हैं या आप फायरबेस यूज़ कर रहे हैं, तो यही सेम कॉन्सेप्ट बेसिकली वहाँ पर भी यूज़ होता है। Shared Preference के साथ मैं क्यों करवा रहा हूँ, एक तो ये कि आपके कोर कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, सेकंड ये कि आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से मल्टी रोल बेस्ड एप्लीकेशंस बनाई जाती हैं, ठीक है। एंड uh, हमारा जो मेन फंक्शन है वो भी हम देख लेंगे, और उसके बाद लास्ट में आपको दिखाऊंगा कि आप किस तरह से यूज़र का सेशन मैनेज कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप किस तरह से यूज़र का सेशन मैनेज कर सकते हैं। यूज़र का सेशन मैनेज क्या होता है? सो बेसिकली फॉर एग्जांपल आप कभी भी जब लॉगिन हो जाते हैं ना उसमें Facebook में, तो आप जब भी नेक्स्ट टाइम वहाँ पर ऐप ओपन करते हैं, वो आपको ये नहीं कहता कि आप अब लॉगिन हो, आप दोबारा से लॉगिन हो, वो आपको सीधा ले जाता आगे, ठीक है, होम स्क्रीन के ऊपर। सो हम इन चीज़ों को देखेंगे कि ये एक्चुअली किस तरह से काम करती हैं, ठीक है। एंड या uh, इनके ऊपर हम काम स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स गो।
इसको मैं यहाँ पर ले आता हूँ अगेन, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। अब आपने करना क्या है, अब आपने अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेना है। प्रोजेक्ट क्रिएट करने के बाद आपने यहाँ पर सिंपली कुछ भी नहीं करना। प्रोजेक्ट क्रिएट कर लिया, यहाँ पर आपने एक स्टेटफुल विजेट क्रिएट कर लेना होम स्क्रीन। ओके, ये करने के बाद ये होम स्क्रीन आपने मेन डॉट डार्ट में यहाँ पर इसको प्रोवाइड कर देना है। ओके, यहाँ पर आपने इसको क्या करना है, प्रोवाइड कर देना है, ठीक है, होम स्क्रीन। एंड यहाँ से आपने सिंपली प्रोजेक्ट को रन कर देना है। जब आप रन करेंगे यहाँ से आप, आपकी एप्लीकेशन रन होगी, मटेरियल ऐप में आएगी, इसको होम स्क्रीन मिलेगी। होम स्क्रीन मिलने के बाद आपके पास आपने यहाँ पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपके पास स्कैफोल्ड, कॉलम एंड कुछ भी नहीं है इसमें। ओके, अब यहाँ पर है, यह है होम स्क्रीन। ओके, अब मैं यहाँ पर जाके क्रिएट करता हूँ। अच्छा, सबसे पहले हम अब हम मैं आपको Splash screen बनाना सिखा रहा हूँ। Splash screen किस तरह से बनती है और काम किस तरह से करती है। ओके, ये हमारे पास होम स्क्रीन, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, सॉरी रिमूव कर देता हूँ। और यहाँ लिब फोल्डर में आके यहाँ पर मैं न्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। न्यू में मैं डार्ट फाइल चूज़ करता हूँ एंड डार्ट फाइल में यहाँ पर इसको मैं नेम दे देता हूँ for example splash screen. Okay, and that's it. अब मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लूँगा मटेरियल। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, अब यहाँ पर रिपीट करने का फ़ायदा नहीं है। एंड then आप मैं यहाँ पर टाइप करूँगा एस टी स्टेटफुल और यहाँ पर मैं इसको नेम दे दूँगा splash screen. Okay, splash screen. और ये हमारे पास है जी कंटेनर। सो कंटेनर में यहाँ पर हम यूज़ कर लेंगे स्कैफोल्ड और रन करेंगे तो you will see कि यहाँ पर हमारे पास वाइट व्यू आ गया, ठीक है, मीन्स स्कैफोल्ड ऐड हो गया। नेक्स्ट थिंग, यहाँ पर आप Splash screen में या तो लोगो होता है या इमेज होती है या कुछ भी हो, ठीक है, वो डिपेंड करता है कि आपके डिज़ाइनर ने किस तरह से उसको बनाया हुआ है। लेकिन मैं यहाँ पर इमेज यूज़ कर सकता हूँ और मेन जो मैं इमेज यूज़ कर लूँगा और जो मेन जो हमारा पर्पस है वो ये है कि यहाँ पर हम इसको अंडरस्टैंड करें कि Splash screen वर्क किस तरह से करती है रादर देन डिज़ाइनिंग। डिज़ाइनिंग में आपको ऑलरेडी बहुत कुछ सिखा चुका हूँ, आगे एक और चैप्टर में और ज़बरदस्त किस्म की यूआई बनाना सिखाऊंगा तो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पर जो मेन फंक्शन है वो ये है कि Splash screen बेसिकली काम किस तरह करती है। हमारा मेन फंक्शन, मेन फंक्शन हमारा यहाँ पर मेन हमारा ऑब्जेक्टिव ये नहीं है कि हम Splash screen को डिज़ाइन करें। सो यहाँ पर मैं इमेज यूज़ कर लूँगा, ठीक है, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि Splash screen इस टाइप की होती है एंड then हम उसकी फंक्शनैलिटी पे काम करते हैं। सो नेक्स्ट थिंग आपने क्या करना है, आपने जाना है pixel, P E X E L S, pexels dot com. Okay, and यहाँ पर आप आ जाएं तो यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत किस्म की फ्री पिक्चर्स आपको मिल जाती हैं जो कि आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं, ठीक है, डाउनलोड कर सकते हैं। देखें यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको यहाँ से इसका लिंक कॉपी करूँगा। ओके, लिंक यहाँ से कॉपी करने के बाद मैं इसको कम ऑन लिंक आ जाए यहाँ पे। ओके, कॉपी मैंने लिंक कर लिया। अब मैं वापस अपनी एंड्रॉयड स्टूडियो में जाता हूँ। ओके, एंड्रॉयड स्टूडियो में यहाँ से इसको थोड़ा सा क्लोज कर लेता हूँ और सिमुलेटर को यहाँ पर ले आता हूँ एंड then यहाँ पर अब हम अपनी Splash screen बनाएंगे, ठीक है। ये पिक्सल्स डॉट कॉम बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का प्लेटफॉर्म है। इस पिक्सल्स डॉट कॉम के ऊपर आपको हर चीज़ फ्री इमेजेस मिल जाती हैं, चाहे आप किसी भी यहाँ पर देखें डिफरेंट कैटेगरीज हैं, आप इनको सर्च कर सकते हैं एंड then आपको आपकी सर्च के अकॉर्डिंगली रिज़ल्ट मिल जाएगा, ठीक है, जो रिज़ल्ट आपको चाहिए। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। और स्टॉक इमेजेस भी होती हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होती, लेकिन ये फ्री ऑफ कॉस्ट है तो आप इसको ईजिली कंज्यूम कर सकते हैं। ओके, अब आपने आ जाना स्कैफोल्ड की बॉडी में। ओके, एंड बॉडी में यहाँ पर मैं यूज़ कर लेता हूँ for example image. Okay, image widget, और इमेज विजेट को चाहिए इमेज, और इमेज कौन सी चाहिए, नेटवर्क इमेज, क्योंकि अब मैं इसको नेटवर्क से यूआरएल पास कर रहा हूँ, एसेट इमेज नहीं यूज़ कर रहा, ठीक है। जब आप नेटवर्क इमेज यहाँ पर आप इमेज इसको विजेट यूज़ करते हैं और इसकी एक प्रॉपर्टी होती है इमेज, और इसको चाहिए होती है इमेज प्रोवाइडर, ठीक है। तो इमेज प्रोवाइडर में मैं इसको कौन सा प्रोवाइड, प्रोवाइड कर रहा हूँ, नेटवर्क इमेज, एसेट इमेज नहीं कर रहा, ठीक है। सो यहाँ पर स्ट्रिंग्स के बारे में आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ लास्ट चैप्टर में। तो यहाँ पर स्ट्रिंग में मैं इसको इसका यूआरएल प्रोवाइड करूँगा और make sure that you are connected with internet, else it won't going to display, ठीक है। अब यहाँ पर ये इमेज आपके पास आ जाएगी, ठीक है। अब इट इज़ टेकिंग टाइम क्योंकि इसकी इमेज की जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है, सो इसकी वजह से इसको टाइम लग रहा है। आप इसको रन कर दें, ठीक है। एंड रन करके आप यहाँ पर रन में ये जो आपका रन वाला यहाँ पर फोल्डर है, आप या टर्मिनल में यहाँ पर इसको चेक कर लीजिएगा कि आपके पास कोई लॉग्स तो नहीं प्रिंट हो रहे हैं। अगर आपके पास कोई लॉग्स प्रिंट हो रहे हैं तो मे बी कोई एरर आ रहा हो जिसकी वजह से कोई इशू आ रहा हो, तो वो आपको यहाँ पर इजीली यहाँ पर आपको बता देता है कि सर आपके इस चीज़ में एरर है, kindly look into this. Okay, so हमारी इमेज जो है वो यहाँ पर डिस्प्ले नहीं हो रही। So let me just copy this image. Okay, इसका मैंने पाथ यहाँ पर कॉपी कर लिया। ओके, सफारी में आ गया और ये मैंने ये ब्राउज़र नया टैब ओपन कर लिया, यहाँ पर मैंने पेस्ट किया। सो इट मीन्स कि ये डाउनलोड हो रही है। So this image is looks good, but यहाँ पर हमारे पास स्टिल शो नहीं हो रही। I don't know why. So oh yeah, I I do know why. अब यहाँ पर मेन डॉट डार्ट में अगर आपको याद हो तो यहाँ पर होम को, यहाँ पर जब हमने रन किया था इसको हमने होम स्क्रीन प्रोवाइड की हुई थी जो कि मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखी थी। अब मैं इसको क्या प्रोवाइड करूँगा, स्प्लैश, Splash screen ना, क्योंकि अब होम से हमने सीधा स्प्लैश पे जाना है। स्प्लैश के बाद हम आगे एक्शंस परफॉर्म करेंगे कि हमने कौन सी स्क्रीन के ऊपर जाना है। तो यहाँ से अब मैं रन करूँगा, यू विल सी कि हमारी इमेज यहाँ पर डिस्प्ले हो रही है, यू सी। बट अब इशू ये है कि ये फुल स्पेस कवर नहीं कर रही, ठीक है। अब जब इसको मैं फुल स्पेस कवर करवाऊंगा तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि ये जो इमेज है आ, इसकी एक, अ, अ, ये जो इमेज है ये स्ट्रेच हो जाए, ठीक है। सो बेटर आप पिक्सल डॉट कॉम के ऊपर आ जाए ना और यहाँ पर आप पोर्ट्रेट मोड में पोर्ट्रेट मोड की इमेजेस को प्रीफर करें कि वो आप यहाँ से कोई ढूंढ लें और उसको ऐड कर लें, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये देख रहे हैं, ये पोर्ट्रेट मोड में, ठीक है। सो ये, अब ये भी पोर्ट्रेट मोड में थी। ओके, सो हम इसको, हम इसको वाई नॉट, हम इसको ट्राई करते हैं। इसको मैंने कॉपी किया, एंड्रॉइड स्टूडियो में चला गया एंड एंड्रॉइड स्टूडियो में नेटवर्क इमेज में यहाँ पर मैं आ गया। ओके, इसको मैं वापस ले आ जाता हूँ और नेटवर्क इमेज में यहाँ से मैंने ये सारा पाथ रिमूव कर दिया स्ट्रिंग में, फिर ये दोबारा से पाथ प्रोवाइड कर दिया और अब हमारी इमेज जो है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगी, चेंज होगी। और यहाँ पर देखें इसने काफ़ी बड़ा स्पेस ऑक्यूपाई कर ली है। एनीवेज, अब मैं चाहता हूँ कि ये फुल स्पेस फिट कर ले, ऑक्यूपाई कर ले, तो इसकी एक प्रॉपर्टी होती है फिट, ओके फिट, और यहाँ पर मैं इसको बॉक्स फिट में प्रोवाइड करूँगा, box fit dot fill height. So ये अब फुल हाइट जो है वो आपके पास ऑक्यूपाई कर ली, अगेन नहीं कर रही। सो हम क्या करते हैं, इसको ये जो हाइट है ना, ये हाइट इसको हम कर देते हैं double, okay double dot B U B L E double dot, come on B U B L E double dot infinity, now it will cover full height. अब इसने देखिए फुल हाइट कवर कर ली है, क्योंकि अब ये जो इमेज है ना इसको मैंने हाइट प्रोवाइड की है कि स्क्रीन के ऊपर जितनी भी अवेलेबल हाइट है वो आप कवर कर लें, ओके वो आप कवर कर लें। और यहाँ पर फिर उसको मैंने बताया कि ये वो इमेज है जिसने ये फुल स्पेस यहाँ पर ऑक्यूपाई करनी है, ठीक है। सो ये फुल स्पेस आपके पास यहाँ पर ऑक्यूपाई हो चुकी है और ये हमारी फर्स्ट Splash screen है। लेकिन अब आप देखें जब यहाँ पर मैं रन हो, रन करता हूँ और जब यहाँ पर मैं आता हूँ तो ये थोड़ा सा वेट होता है, वेट करती है डाउनलोडिंग में। ऑब्वियसली हम लोकल इमेजेस यूज़ करते हैं जिनको हम कहते हैं नेटवर्क इमेजेस। नेटवर्क इमेजेस हम यहाँ पर ऐड करते हैं, ठीक है, वो ऐड हो जाती हैं, सो वो इजीली उनको गेट कर लेता है सिस्टम, तो यहाँ पर ऐड हो जाती हैं और वो डाउनलोडिंग में टाइम नहीं लेती। अब नेक्स्ट थिंग ये है कि ये इमेज तो हमने ऐड कर ली। अब इमेज ऐड करने के बाद जो हमारा मेन function था वो तो ये था ना कि सर अब हमने Splash screen क्रिएट करनी है, उसको चाहिए कि वो थ्री सेकेंड के थ्री सेकेंड की वेट करे और थ्री सेकेंड के बाद वो नेक्स्ट स्टेप के ऊपर मूव कर जाए। सो हमारा तो मेन ऑब्जेक्टिव ये था, ठीक है। सो अब हम यहाँ पर एक function होता है, इसको कहते हैं initState, ठीक है, initState। अब ये जो initState ये function है, ठीक है, ये function है void जिसकी रिटर्न टाइप नहीं है। अब ये initState क्या करता है, ये function आपकी इस स्क्रीन कॉल होने से पहले रन हो जाता है, ठीक है। अब किस तरह से रन होता है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन ये आपका ये जो विजिट है ना, ये जब बिल्ड होता है उससे पहले ये function रन हो चुका होता है, रिमेंबर दिस, ठीक है। अब किस तरह से रन होता है, अब यहाँ पर मैं एक प्रिंट स्टेटमेंट करता हूँ, प्रिंट, ओके, और इसमें मैं, अ, प्रिंट करता हूँ रन, ओके, रन, और यहाँ पर सेमी कॉलन ऐड कर दिया और ये रन में मैं आ गया और यहाँ से मैंने इसको रन कर दिया, तो यू विल सी, ये देखें ये रन हो चुका है, ठीक है। अभी आपकी स्क्रीन ये वाला विजिट बिल्ड भी नहीं हुआ, ठीक है, तो आपका ये इनिट function कॉल हो चुका है, ठीक है। अब अगेन मैं चेक करता हूँ क्या हमारा ये इनिट function जो है ये पहले कॉल हो रहा है इस मैथ इस विजिट के बिल्ड होने से पहले, तो मैं यहाँ पर एक और प्रिंट स्टेटमेंट करता हूँ, build, okay, build, okay, and यहाँ पर मैंने इसको क्या कर दिया, रन कर दिया, ओके, सॉरी अगेन मैं करता हूँ, ओके। सो अब देखें यहाँ पर ये रन हुआ, पहले रन, पहले आपका ये वाला function रन हो गया, उसके बाद आपका ये नीचे वाला विजिट जो है ये बिल्ड हो रहा है, जिस तरह आप यहाँ पर देख चुके हैं रन बिल्ड, ठीक है, ये हो चुका है। अब आपने क्या करना है, अब जो हमारा प्राइमरी गोल है इसको मैं और इस साइड पे ले आता हूँ, ठीक है। अब जो हमारा प्राइमरी गोल है वो ये है कि अब हम नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर किस तरह से मूव करेंगे, तो वो तो मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुका हूँ कि किस तरह से करेंगे, लेकिन आपने नहीं सीखा तो आप प्रीवियस चैप्टर्स में जाके सीख सकते हैं, जहाँ पर मैंने डिटेल में सिखाया, हाँ चैप्टर 5 में सिखाया था मैंने आपको डिटेल में कि किस तरह से आप नेविगेशन पर मूव कर सकते हैं। बट एनीवेज अब हमने क्या करना है, navigator dot push, okay, and push में यहाँ पर आपने सेमी कॉलन ऐड कर देना है और यहाँ पर आप नीचे आ जाएं और यहाँ पर आप यूज़ करें मटीरियल पेज राउट, ओके, और इसको आप बिल्डर प्रोवाइड करें। बिल्डर में आपसे ये कॉन्टेक्स्ट मांगता है, कॉन्टेक्स्ट, एंड कॉन्टेक्स्ट के बाद आपने कौन सी स्क्रीन के ऊपर जाना है, होम स्क्रीन के ऊपर, ओके, अभी होम स्क्रीन के ऊपर जाना है, हम इज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। अब आप देखेंगे यहाँ पर मैंने सेमी कॉलन और यहाँ से रिमूव कर लें और ये आपका हो गया सेमी कॉलन, ठीक है, ओके कूल। अब जब आप इसको रन करूँगा ना तो अब आप देखेंगे कि ये डीबग फेल्ड हो गया हमारे पास। So we will look into this, okay. So हम देखते हैं कि क्या इशू आ रहा है। The preferred solution is to the cancel, uh, is the prefer the preferred solution is to cancel the timer और stop listening the animation in dispose. Okay, so हम तो ऐसा कुछ कर भी नहीं रहे। Let's go and run it again. Okay, set state mock और, um, रीबिल्ड। सो हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हम सर ये इशू कहाँ पर आ रहा है। मटेरियल ऐप में हमने यहाँ इसको होम स्क्रीन प्रोवाइड की, okay, sorry splash screen. Splash screen में हम इसको यहाँ पर रिमूव कर देते हैं for the time being. So for example and let's run it again. So issue यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर ये एरर क्या आ रहा है ये मुझे भी नहीं पता, ठीक है, लेकिन आ, आ रहा है। देखें अब ये एरर आ रहा है लेकिन मुझे भी नहीं पता। सो हम इसको स्टडी कर लेते हैं कि एरर है क्या। सो यहाँ पर एरर कह रहा है this error might indicate a memory leak if set state is being called because another object is returning a reference to this state object after it's been removed from the tree. To avoid memory leak consider breaking the reference to the to this object. <clears throat> ओके, सो बेसिकली ये क्या ये कह रहा है कि फॉर एग्जांपल आप इस initState में यहाँ पर आ चुके हैं, आपका ये मेथड रन हो गया है और उससे पहले कि आपका ये विजिट पहले बिल्ड हो चुका है जब तक आपका ये फंक्शन कॉल होता है। अब मैंने तो आपको कहा था कि सर ये इनिट, initState तो पहले कॉल हो जाता है, तो फिर इस तरह की एरर क्यों आ रहा है? मैं आपको फिर से समझाता हूँ। देखें, ये initState का फंक्शन पहले कॉल होता है और ये बिल्ड बाद में होता है, ठीक है। लेकिन जब ये initState का फंक्शन कॉल हो रहा होता है ना, तो ये साथ में विजिट, ये जो आपका पूरा ट्री है ना, मैंने आपको कहा था कि flutter में जो विजिट्स हैं वो ट्री फॉर्म में होते हैं, तो ये जो आपका विजिट का फुल ट्री है अब ये रन हो रहा होता है, ठीक है। और जब ये रन हो रहा होता है तो आपका ये वाला फंक्शन कॉल हो जाता है, ठीक है। जब ये वाला फंक्शन यहाँ पर कॉल होता है तो यहाँ से विजिट ट्री को ये खदशा है कि यहाँ पर आप कोई सेट स्टेट यूज़ करेंगे और उसकी वजह से आपकी जो मेमोरी है वो लीक हो जाएगी, ठीक है। मेमोरी लीक मीन्स कि यहाँ पर कोई फ-, यहाँ पर कोई फंक्शन है जिसकी वजह से ये ट्री दोबारा से रीबिल्ड हो रहा है, तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप उसके लिए वेट करवाएंगे। तो यहाँ पर हम एक फिनोमेना यूज़ करते हैं। <clears throat> मोस्टली हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम वेट करवाते हैं, ठीक है। सो ये जितना भी कोड है इसको मैंने यहाँ पर कॉपी कर लिया, ओके। Splash screen की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसको मैंने, अ, वो कर लिया, कॉपी कर लिया और यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा टाइमर, ठीक है। अब ये जो टाइमर है ना, ये हमारे लिए, अ, ड्यूरेशन को वेट करवाता है, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल टाइमर, और टाइमर जो है वो इसको ड्यूरेशन चाहिए होती है, ठीक है। ड्यूरेशन इसको मैंने यहाँ पर सेकंड्स प्रोवाइड कर दिए और सेकंड्स मैंने इसको प्रोवाइड कर दिए 3, कि आप 3 सेकंड तक वेट करें, ठीक है। और वेट करने के बाद आप या इस फंक्शन में आ जाएं और यहाँ पर आप इसको कॉल कर लें, ठीक है। ये देख रहे हैं यहाँ पर। अब आप देखिएगा यहाँ पर प्रिंट होने के बाद ये टाइमर यहाँ पर आएगा, यहाँ 3 सेकंड वेट करेगा, फिर इस फंक्शन में आ जाएगा। इस फंक्शन में आने के बाद यहाँ पर ये, ये वाला, अ, मेथड जो है ये इसको एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। इस, इस, इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करेगा होम स्क्रीन को, और फिर ये होम स्क्रीन के ऊपर चला जाएगा। अब हम इसको रन करते हैं, ठीक है। सो you will see कि अब आपके पास एरर नहीं आएगा। देखें यहाँ पर अब 3 सेकंड के लिए वेट हुआ था, ठीक है, आपको नज़र नहीं आया क्योंकि वो इमेज जो है वो थोड़ा सा उसने लेट किया। फॉर एग्जांपल मैं 5 सेकंड कह देता हूँ। अब आप देखें यहाँ पर ये जो वाइट स्क्रीन है ना, ये 5 सेकंड तक यहाँ पर अपीयर होगी। देखें 1 2 3 4 और 4 के बाद देखें ये होम स्क्रीन के ऊपर चली गई है, ठीक है। सो हम इसको 3 ही कर देते हैं। सो हमने इसको 3, अब यहाँ पर ये 3 सेकंड वेट करता है, ठीक है। initState का ये फंक्शन पहले कॉल हो जाता है, यहाँ पर 3 सेकंड वेट करता है। वेट करने के बाद ये होम स्क्रीन के ऊपर चला जाता है, ठीक है। अब ये होम स्क्रीन के ऊपर चला जाता है ना, तो अब, अब हम क्या करते हैं, अब हम यहाँ पर फ्यूचर एसिंक फंक्शंस के बारे में जानते हैं, फ्यूचर्स के बारे में जानते हैं और how this future functions work, which actually ये काम कैसे करते हैं। तो नेक्स्ट काम मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ लाइब्रेरी फोल्डर में आ जाता हूँ, लाइब्रेरी फोल्डर, और यहाँ पर डार्ट फाइल, और यहाँ पर मैं लॉगिन स्क्रीन एक और क्लास क्रिएट करता हूँ। लॉगिन स्क्रीन क्रिएट कर ली और यहाँ से मैंने इंपोर्ट कर लिया मटीरियल। ओके, मटीरियल को इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पर मैंने यूज़ किया स्टेटफुल विजिट, स्टेटफुल और स्टेटलेस, स्टेटफुल स्टेट स्टेटफुल यूज़ कर लेते हैं। लॉगिन स्क्रीन, लॉगिन स्क्रीन का मैंने कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ, मैं Splash screen में जाता हूँ, उसको मैं कहता हूँ होम स्क्रीन के ऊपर आप मत जाओ, आप यहाँ पर पहले क्या करो, आप लॉगिन स्क्रीन पे चले जाओ। Login screen, okay, login screen पे आप यहाँ पर आ जाओ और फिर आप लॉगिन स्क्रीन के ऊपर चले जाओ, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पर तीन सेकंड वेट किया और ये लॉगिन स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। तो लॉगिन स्क्रीन में मैं जाता हूँ तो यहाँ पर एम्प्टी कंटेनर है और by default container is black होता है, ठीक है। सो वो मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में, आपको अगर याद हो तो मटेरियल, जब मैं मटेरियल विजिट आपको सिखा रहा था तब मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन किया था। अब हम आ जाते हैं यहाँ पर कॉलम यूज़ कर लेते हैं, सॉरी स्कैफोल्ड यूज़ कर लेते हैं और रन किया, यहाँ पर देखें चेंज हो गया। बॉडी, बॉडी में हम कॉलम विजिट यूज़ करते हैं, कॉलम में चिल्ड्रंस, ओके। और अब मैं यहाँ पर एक बटन क्रिएट करता हूँ to make you understand what exactly async function is. Future functions क्या होते हैं, एसिंक फंक्शंस क्या होते हैं, अवेट कीवर्ड हम क्यों यूज़ करते हैं, और ये सब हम इनका बेसिक फंक्शन क्या है, ठीक है। सो मैं जल्दी से कंटेनर विजिट यूज़ करता हूँ। Container, it has the child center, ठीक है। सेंटर ये मैं बहुत दफ़ा कर चुका हूँ इसलिए मैं इसको थोड़ा सा फास्टली मूव कर रहा हूँ। Center has the child text widget, okay. So for example मैं यहाँ पर कहता हूँ क्लिक क्लिक, ओके। एंड यहाँ पर मैंने रन किया इसको तो you see के अब आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, ओके। द रीज़न इज़ कि ये सब कुछ वाइट वाइट है। सो हम क्या करते हैं, यहाँ पर कंटेनर को हम हम कर देते हैं हाइट 50 पिक्सल, ओके, और विथ जो है वो डबल डॉट इन्फिनिटी हम इसको कर देते हैं एंड then इसको जो कलर है वो कलर्स डॉट ग्रीन प्रोवाइड कर देते हैं। तो अब आप देखें ये टॉप के ऊपर चला गया, ठीक है। सो हम अपने इस कॉलम को क्या करते हैं, कॉलम को हम आ, आ, कर देते हैं main axis, main axis dot center and then cross axis, cross axis dot center, okay. So अब आप देखें आपका ये बटन क्रिएट हो चुका है। सो ये बिल्कुल अलाइन है उसके साथ। तो हम इस कॉलम विजिट को रैप कर देंगे पैडिंग के साथ एंड पैडिंग में मैं सिमेट्रिक यूज़ कर देता हूँ और इसको मैं हॉरिजॉन्टल 20 पिक्सल विथ प्रोवाइड कर देता हूँ।
अब मैंने ये बटन क्रिएट कर लिया। द नेक्स्ट थिंग इज कि जब अब हम इसको रैप करते हैं जेस्चर डिटेक्टर में, ये सारी चीज़ें मैं बहुत डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। सो आई होप आपको अंडरस्टैंड, आप, आप अंडरस्टैंड कर रहे होंगे, अगर नहीं भी कर रहे तो मैं साथ साथ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब मैं इस, इस इंक, अ, कंटेनर विजिट को रैप करूँगा इंकवेल विजिट के साथ। इंक वेल, इंकवेल विजिट फिर की एक प्रॉपर्टी होती है ऑन टैप, ठीक है। तो ये इंकवेल विजिट जो है, अब ये देखें फुल कंटेनर है, इसको मैंने रैप किया इंकवेल विजिट के साथ ना, तो इसकी एक प्रॉपर्टी होती है ऑन टैप। अब जब हम इसके ऊपर टैप करेंगे, ठीक है, तो ये हमें इस फंक्शन के अंदर ले जाएगा, ठीक है, इस फंक्शन के अंदर। ओके, सो अब हम इसको क्या करते हैं, प्रिंट, प्रिंट, ओके, और यहाँ पर देखें टैप, ओके, ये मैं प्रिंट कर रहा हूँ, जब इसके ऊपर क्लिक करूँ तो आप यूज़र को हम बता रहे हैं कि आप इसके ऊपर टैप कर रहे हो, ठीक है। अब आप देखें रन में, और इसको मैं सेव करता हूँ, और जब मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो यू सी यहाँ पर आपके पास आ रहा है टैप टैप टैप। और ये, ये कॉन्सेप्ट्स मैं आपको ऑलरेडी चैप्टर 3 में सिखा चुका हूँ, लॉटरी, अ, लॉटरी वाली ऐप में, स्टेट बिल्डिंग वाली ऐप में, ठीक है। यू सी मैं क्लिक करता जा रहा हूँ और यहाँ पर ये टैप इंक्रीज होता जा रहा है। नाउ अब यहाँ पर हम स्टडी करते हैं फ्यूचर फंक्शंस को। फ्यूचर फंक्शंस क्या होते हैं और एसिंक फंक्शंस क्या होते हैं, एसिंक्रोनस, अ, फंक्शंस क्या होते हैं, वेट कीवर्ड क्यों यूज़ होता है। अब हम इनके बारे में डिस्कशन करते हैं। यार ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर आप लोग ना थोड़ा सा अपना ब्रेन को, अ, अ, खोल लें, आपको मज़ा आएगा करने में, ठीक है। अगर आप नहीं करते तो फिर बहुत ज़्यादा आपको मिसअंडरस्टैंडिंग होंगी। बट उससे पहले मैं आपको लेकर जाता हूँ यहाँ पर डार्ट पैड में, okay, dart, dart pad dot def, okay, dart pad dot def, और हम स्टडी करते हैं फंक्शंस के बारे में। मैं आपको ना फंक्शंस के बारे में बताता चलूँ, इसलिए मैं कहता हूँ कि बेसिक प्रोग्रामिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब क्योंकि मेरे साथ कुछ students फॉलो कर रहे हैं जिनको प्रोग्रामिंग नहीं आती, सो उनके लिए मैं चाह रहा था कि, आ, फंक्शंस को आपको बता दूं और फिर वो फंक्शंस को हम फ्यूचर फंक्शंस में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं उसके बारे में बात करते हैं। अब आप देखें यार, ये इटसेल्फ एक फंक्शन है वॉइड मेन। अगर आप अपनी, अ, एंड्रॉयड स्टूडियो में जाएं और ये मेन डॉट डार्ट देख रहे हैं तो यहाँ पर देखें ये वॉइड मेन ये एक फंक्शन है, ठीक है, जिसकी रिटर्न टाइप नहीं है, इसके अंदर बस ये मेथड कॉल हो रहा है, ठीक है। ये फंक्शन है, मे बी अभी तक आपने इसको सोचा भी ना हो, लेकिन ये फंक्शन है, ठीक है, और इस फंक्शन से आपकी सारी गेम आगे चलती है। सिमिलरली अगर आप यहाँ पर देखें तो ये है वॉइड मेन, जब आप इसको रन के ऊपर क्लिक करते हैं सो नथिंग हैपन्स, ठीक है। एंड यहाँ पर अगर मैं अभी प्रिंट स्टेटमेंट यूज़ करता हूँ, प्रिंट, ओके, और यहाँ पर देखें मैं यूज़ करता हूँ सेव एंड, uh, इसको मैं सेमी कॉलन ऐड किया और यहाँ पर रन किया तो यू विल सी कि यहाँ पर हमारे पास कंसोल में प्रिंट हो गया सेव, ठीक है। सो, uh, अब ये मेन जो है ना ये फंक्शन है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपनी मर्जी का एक और फंक्शन क्रिएट करता हूँ। फंक्शन को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपने, हमारे पास दो टाइप के फंक्शंस होते हैं, एक वो जो कुछ वैल्यू को रिटर्न करते हैं, एक वो जो एम्प्टी होते हैं, वॉइड होते हैं। वॉइड मतलब नल, ठीक है, वॉइड मीन्स के वो कुछ रिटर्न नहीं करते, ठीक है।
वॉइड उनको कहते हैं जो कुछ रिटर्न नहीं करते, जो नल होते हैं, ठीक है। और कुछ हमारे पास फंक्शंस होते हैं जिनकी रिटर्न टाइप होती है। मैं आपको दोनों सिखाऊंगा, टेंशन ना लें, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, मैं यूज़ करता हूँ वॉइड, और इस फंक्शन का नेम हमेशा याद रखिएगा, स्मॉल लेटर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, कैपिटल लेटर से इस तरह से नहीं स्टार्ट करेंगे। वॉइड एंड फॉर एग्जांपल मैं यूज़ कर लेता हूँ आसिफ ताज, ठीक है, स्मॉल, और फिर आप जब नया सेंटेंस स्टार्ट करेंगे तो हमेशा कैपिटल लेटर से। और अब मैं इस फंक्शन में नीचे आ गया हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल मैं यूज़ कर रहा हूँ int x is equal to ten, okay, and integer y is equal to ten, okay, and then यहाँ पर मैं प्रिंट कर रहा हूँ print x plus y, okay, and that's it. अब देखें जब मैं इसको रन कर रहा हूँ ना, अब ये आसिफ ताज वाला फंक्शन मैंने क्रिएट कर लिया है, लेकिन यहाँ कंसोल में इसका रिजल्ट नहीं आ रहा। उसकी रीज़न क्या है कि उसकी रीज़न ये है कि मेरी जो ऐप है वो यहाँ से स्टार्ट हो रही है मेन से, ठीक है। अब मेन से तो स्टार्ट हो रही है, अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर कॉल करूँगा आसिफ ताज, ओके, और यहाँ पर मैं इसको क्या करूँगा क्वेश्चन मार्क, और अब मैं इसको रन कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास जो कंसोल में रिजल्ट आएगा वो आएगा ट्वेंटी, ठीक है। अब देखें ये सेपरेट फंक्शन हो गया, अब आप मेन से बाहर आ चुके हैं, ठीक है। अब हम डार्ट में जाते हैं और मैं आपको ये वॉइड वाला फंक्शन था, हम अपनी लॉगिन स्क्रीन पे आते हैं, ठीक है, और ये देखें ये आपका फुल source code है, ये विजिट, ठीक है, ये आप विजिट आपका फुल source code है। इस विजिट से याद रखिएगा बाहर आके आपने function क्रिएट करना है, ठीक है। सो ये देख रहे हैं, अब मैं यहाँ पर वॉइड, ओके, एंड मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पर function क्रिएट करता हूँ ऐड, ओके, ऐड, ओके, और यहाँ पर इसकी डेटा टाइप क्योंकि क्या है, एम्प्टी है, ठीक है, तो ये कुछ रिटर्न नहीं करेगा। लेकिन अब मैं सेम यहाँ पर यूज़ करता हूँ integer x is equal to ten, okay, और अब मैं यहाँ पर y is equal to y is equal to y is equal to twenty as well. अब देखें मैंने दो वेरिएबल क्रिएट की हैं, इंटीजर x जिसको मैंने ट्वेंटी इनिशियलाइज किया, y जिसको मैंने ट्वेंटी इनिशियलाइज किया, और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ print x plus y, okay, and that's it. अब ये जो मैंने ऐड वाला function क्रिएट किया है ना, जब मैं मैं क्या मैं क्या चाहता हूँ, जब मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूँ तो ये function कॉल हो जाए, तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको यहाँ पर कॉल कर लूँगा। देखें ऐड वाला function यहाँ पे कॉल कर लिया, दैट्स इट. और अब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक मैंने यहाँ पर देखें दो तीन दफ़ा किया, तो अब आप, आप या आप यहाँ पर आ जाएँ, ओके, या मैंने इसको सेव कर लिया है, आप इसको सेव कर लें, यहाँ से हॉट री हॉट रीलोड कर दें, और यहाँ पर देखें इसको आप क्लिक करते जाएँ तो आपके पास, आप देखें आपने यहाँ पर इसके ऊपर टैप किया ना, ऑन टैप क्लिक किया, अब आप ये function कॉल हो गया, इस function के ऊपर आपका source code चला गया, यहाँ देखा इंटीजर एक्स है, वाई है, और इसका रिजल्ट प्रिंट हो गया। अब याद रखिएगा इसकी डेटा टाइप क्या थी, कुछ भी नहीं थी, ये रिटर्न नहीं कर रहा, वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा, ठीक है, हम प्रिंट करवा रहे हैं लेकिन वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा आपको, ठीक है। अब हम आते हैं अब देखें ये फंक्शंस है ना, अब इस फंक्शंस को आप खुद पैरामीटर्स भी ऐड प्रोवाइड कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको याद रखिएगा। कोई भी फंक्शन हो ना, आप उसको खुद पैरामीटर्स प्रोवाइड कर सकते हैं। अब आपने उसकी, अब ये फंक्शंस है ना ऐड, मैं वापस जाता हूँ डार्ट पैड में। ओके, डार्ट पैड में हम वापस जाते हैं। अब देखें ये आसिफ ताज एक फंक्शन था, इसमें इंटीजर एक्स और वाई हमने यहाँ पर इनिशियलाइज किए थे। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो आसिफ ताज वाला फंक्शन है ना, इसको मैं यहाँ से वैल्यू प्रोवाइड करूँ, कोई भी वैल्यू प्रोवाइड करूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर इस फंक्शन में आ जाऊँगा और ये इसकी होती है कंडीशन या प्रॉपर्टी, ठीक है। आई थिंक कंडीशन प्रॉपर्टी नहीं होती, ये मुझसे भूल रहे हैं, इसको हम क्या कहते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें आप पैरामीटर प्रोवाइड करते हैं। सो फॉर एग्जांपल अब आपने यहाँ पर इंटीजर एक्स और अब आप सेकंड वेरिएबल आपने इसको इंटीजर एक्स दे दिया ना, ठीक है, आपने इसको पैरामीटर पास कर रहे हैं इंटीजर एक्स, तो अब देखें ऊपर एरर आ रहा है, ये आपको कह रहा है कि आप इसको एक इंटीजर प्रोवाइड करेंगे, तो मैंने इसको थ्री प्रोवाइड कर दिया तो एरर रिमूव हो गया। अब आप देखें मैं चाहता हूं कि अब मैं इसको प्रिंट करवा रहा हूं, प्रिंट एक्स, प्रिंट कौन सा प्रिंट, ये एक्स, ठीक है, एक्स यहाँ पर प्रिंट कर दो। अब आप देखिएगा बड़ा मज़े का कॉन्सेप्ट है, ये आसिफ ताज, ये फंक्शन कॉल हुआ, इसको क्या मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ पैरामीटर थ्री, ठीक है, इसकी डेटा टाइप क्या है, इंटीजर है, सो मैंने इसको थ्री प्रोवाइड कर दिया। अब इसकी data type for example integer है ना, उसको मैंने डबल वैल्यू प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये एरर दे रहा है, ये देखें, ठीक है, ये कह रहा है the argument type double can not be assign to parameter type integer. ये कह रहा है कि यहाँ तो आपने जो डेटा टाइप है इसकी वो इंटीजर है, आप इसको डबल नहीं प्रोवाइड कर सकते, ठीक है। अब आप यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे, ओके, और यहाँ पर अब इसको देखें मैंने रन किया, जब रन किया ये मेन में आया फंक्शन, ये दूसरा मेरा आसिफ ताज वाला फंक्शन कॉल हुआ, इसको मैंने इंटीजर प्रोवाइड किया हुआ थ्री, ये इंटीजर इसको यहाँ पर मिल गया और प्रिंट कर दिया एक्स। अब यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल एक और इंटीजर प्रोवाइड करता हूँ वाई, तो अब आप देखें यहाँ पर फिर एरर आ गया। अब आप यहाँ पर कॉमा ऐड करेंगे और इसको एक और प्रोवाइड करेंगे पैरामीटर, तो ये एरर रिमूव हो गया। और अब मैं यहाँ पर एक्स प्लस वाई करता हूँ तो अब आप आपकी सम रिटर्न करेगा, ठीक है। ये देखें बड़ा ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा रहा हूँ, लेकिन आप लोगों को शायद अभी समझ ना आ रही हो, आ जाएगी जब टाइम के साथ जब आप हम इसको आगे जाके इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। अब देखें यहाँ से मैंने इसको टॉप से थ्री और फाइव प्रोवाइड किया, यहाँ पर इसको इंटीजर मिला थ्री एंड फाइव, सम अप किया और इसका रिजल्ट हमारे पास आ गया एट, और एट आपने यहाँ पर शो करवा दिया, ठीक है। तो है ना ज़बरदस्त किस्म का concept. Okay, so I hope कि आपको फंक्शंस की तो आइडिया हो जाए। अब देखें यहाँ पर आप, मैं चाहता हूँ ये जो है ना ये इंटीजर है ना, तो ये ये वैल्यू हो जाए डबल, डबल, ठीक है, और ये हो जाए इंटीजर। तो अब मैं इसको इन यहाँ से 3.5 प्रोवाइड करूँगा ना, तो ये हो जाएगी डबल और ये आप प्रोवाइड करें इंटीजर। तो आप इस तरह से मल्टी डेटा टाइप आप इसको प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ देखें रिजल्ट आ गया 8.5। अगर आप यहाँ पर आ जाएं और थर्ड पैरामीटर ऐड कर दें स्ट्रिंग, ओके, एंड ए, तो अब आप यहाँ पर इसको देखें एरर आ रहा है, तो यहाँ पर अब आप इसको सिंगल कोट्स में स्ट्रिंग प्रोवाइड करेंगे, ओके, एंड आपका एरर रिमूव। और अब आप चाहते हैं इस एरर को प्रिंट करवाना चाहते हैं, ठीक है, तो ये इसके साथ सम अप नहीं होगा, आपके पास एरर आ जाएगा, तो हम सिंपली सिर्फ ए प्रिंट करवा देते हैं। तो यहाँ से देखें जो फंक्शन को मैंने वैल्यू प्रोवाइड की थी तो वो यहाँ पर आपके पास आ चुकी है। कूल, आई होप आपको समझ आई होगी। ये तो था हमारे पास एक फंक्शन जिसकी डेटा टाइप नहीं है, जिसकी रिटर्न टाइप कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब हमारे पास मैंने कहा था दो टाइप के फंक्शन होते हैं, एक वो जो कि वॉइड होते हैं, नल होते हैं, जो कुछ रिटर्न नहीं करते, और दूसरे जिनकी डेटा टाइप होती है जो कि चीज़ों को रिटर्न करते हैं हमारे लिए, ठीक है। अब हम उन फंक्शंस को अब देखें, सेम आसिफ ताज फंक्शन है, लेकिन इसकी अब डेटा टाइप यहाँ पर वॉइड की जगह मैं इंटीजर कर देता हूँ। तो अब ये आपको कह रहा है कि सर ये आप इंटीजर कर रहे हैं तो इसको आप वैल्यू रिटर्न करवाएंगे इंटीजर। तो अब आपने सिंपली यहाँ पर आ जाना है रिटर्न, और कोई भी इंटीजर आप इसको रिटर्न करवा दें तो आपका ये एरर हो जाएगा रिमूव, ठीक है। क्यों कि ये आसिफ ताज है, ये अब यहाँ पर आया, इसने कुछ फंक्शंस रन किए, रन करने के बाद यहाँ पर ये रिजल्ट रिटर्न कर रहा है, ठीक है। रिटर्न करने के बाद अब आप देखिएगा जब मैं इसको रन करूँगा तो ये अब आपके पास रन हुआ, ठीक है, और रन ने आपके पास कोई रिजल्ट आपको यहाँ पर शो नहीं किया। अब मैं क्या करता हूँ, इसके सारे जो ये पैरामीटर टाइप्स हैं इसको मैंने रिमूव कर दिया, तो यहाँ से भी मुझे रिमूव करने पड़ेंगे, ठीक है, ये भी रिमूव हो गए। और अब मैं इस फंक्शन को प्रिंट करता हूँ, ठीक है, प्रिंट आसिफ ताज, ठीक है, और इस पूरे फंक्शन को मैंने यहाँ पर प्रिंट कर दिया। ओके, जब मैं इसको प्रिंट कर रहा हूँ तो अब ये आपको 9 प्रिंट करके देगा, क्योंकि ये फंक्शन कॉल हुआ, यहाँ से इसको रिटर्न टाइप मिली 9, ठीक है, तो ये देखें आपके पास यहाँ 9 प्रिंट कर रहा है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप चाहते हैं अब आप इसको अगेन डेटा टाइप कोई प्रोवाइड कर दें, फॉर एग्जांपल आप देखें इसकी रिटर्न टाइप इंटीजर है ना, तो आप जाहिर सी बात है इसको जो वैल्यू प्रोवाइड करेंगे वो भी integer, integer x integer y, ठीक है, और यहाँ से रिटर्न टाइप कर दें एक्स प्लस वाई, ओके। और अब आपसे ये पैरामीटर मांग रहा है, पहले वाले फंक्शन को मैं रिमूव कर देता हूँ, आपसे ये क्या कर रहा है, पैरामीटर मांग रहा है, फॉर एग्जांपल टेन कॉमा थर्टीन या ट्वेंटी थ्री वट एवर, ठीक है।
और अब क्या करेगा, ये फंक्शन कॉल होगा, कॉल हो गया, इसको इंटीजर मिले एक्स और वाई, और एक्स और वाई प्लस हुए और उसका जो सम आएगा, दो इंटीजर जब आपस में सम अप होते हैं तो इंटीजर ही एक आता है ना, तो वो इंटीजर रिजल्ट में यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा और अब आपके पास यहाँ पर रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, विच इज़ 35। सो जो होल पॉइंट मैं आपको समझा रहा हूँ, आई होप वो समझ रहे। अब फॉर एग्जांपल इसकी जो रिटर्न टाइप है वो स्ट्रिंग है, ठीक है। अब देखिए मैं इसको यहाँ पर इंटीजर प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, मैं इनको for example x dot to string कर देता हूँ, ठीक है। ओके, मैंने टू स्ट्रिंग कर दिया और कॉन्केटिनेशन मैंने आपको सिखाई है। सो वाई, अब इंटीजर है ना, इंटीजर को मैंने स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया। जब आप टू स्ट्रिंग करते हैं तो वो इंटीजर इंटीजर नहीं रहता, वो एक टेक्स्ट बन जाता है, ठीक है। अब मैं इसको वहाँ से इंटीजर प्रोवाइड कर रहा हूँ 12 13, तो ये आपके पास जब आपके पास अब यहाँ पर ये कॉन्केटिनेट हो, हो के आएंगे तो 1 2 2 2 3 अब आपके पास यहाँ पर आ जाएंगे। लास्ट चैप्टर में मैं सिखा चुका हूँ बहुत डिटेल में कि ये किस तरह से आता है। द होल पॉइंट इसकी जो रिटर्न टाइप है मैं आपको वो समझा रहा हूँ कि ये रिटर्न टाइप काम किस तरह से करती है, ठीक है। सो या pretty much clear, I hope आपको ये फंक्शंस की अंडरस्टैंडिंग होगी होगी कि फंक्शंस काम किस तरह से करते हैं। अब हम आते हैं फ्यूचर्स फंक्शंस के ऊपर। यार फ्यूचर फंक्शंस का ऐसा सीन है ना कि फ्यूचर फंक्शंस ना वेट करते हैं। सो देखें फ्यूचर का मतलब क्या है, फ्यूचर का मतलब ये है कि कुछ काम फ्यूचर में होगा लेकिन आपको पता नहीं है, मीन्स कि आपको उसकी टाइमिंग का पता नहीं है कि वो किस टाइम के ऊपर होगा। तो आप अब क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल कल संडे है तो कल संडे को फॉर एग्जांपल कल संडे है ना, तो अब आप अब आप क्या करेंगे, आप वेट करेंगे कि कल का दिन आएगा, आप और कुछ भी नहीं कर सकती, ठीक है। और कितना वेट करेंगे, you know कि आफ्टर 24 आवर्स डे चेंज होता है, तो आप वेट करेंगे फ्यूचर के लिए कि 24 आवर्स का टाइम गुजर जाए, ओके, आप इतना वेट करेंगे और उसके बाद ऑटोमेटिकली संडे आ जाएगा, नया नया दिन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सो इस तरह से फ्यूचर्स काम करते हैं। सो फॉर एग्जांपल फ्यूचर्स में कुछ वैल्यू है। फॉर एग्जांपल एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, आपने किसी से रिक्वेस्ट की है, ठीक है, कि सर ये मेरा काम कर दें, बट you don't know कि वो कब करेगा, तो अब आप क्या करेंगे, आप वेट करेंगे। या फॉर एग्जांपल आपने टीसीएस से किसी को फॉर एग्जांपल कोई भी डिलीवरी सर्विसेज है, आपने उसको यूज़ करते हुए अपने किसी पार्टनर को, किसी फ्रेंड को कुछ गिफ्ट्स भेजे हैं। अब देखें ये फ्यूचर में काम हो रहा है, बट you never know कि वो गिफ्ट कब पहुंचेंगे, तो आपका फ्रेंड क्या करेगा, वेट करेगा जब तक वो गिफ्ट उसको रिसीव नहीं हो जाते। सिमिलरली Flutter में भी फ्यूचर फंक्शंस का यही काम है कि वो वेट करते हैं जब तक कोई एक्शन या कोई काम परफॉर्म नहीं हो जाता, वो तब तक क्या करते हैं, वेट करते हैं, ठीक है। सो अब किस तरह से वेट करते हैं, मैं अगेन ये सब कुछ रिमूव कर देता हूँ, ओके, और यहाँ पर मैं एक फ्यूचर फ्यूचर ओके, और फ्यूचर की जो डेटा टाइप है, अब देखें मैंने ये फ्यूचर कर दिया और फ्यूचर की जो डेटा टाइप है वॉइड है, ठीक है। और अब ये Future function और फॉर एग्जांपल function का नेम है आसिफ ताज, ओके, सेमी कॉलन, और ये मैंने इसको यहाँ पर एंटर हो गया। अब यहाँ पर मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी थी। I think ये Future functions ना हम जाके एंड्रॉयड स्टूडियो में सीखते हैं, वो I think वहाँ पर ना ये थोड़ा सा आपको अच्छी तरीके से समझ आएगा। एनीवेज, Future functions में हम आ, आ जाते हैं। अब ये ऐड वाला function मैं रिमूव कर देता हूँ, ओके, और देखें ये ऐड यहाँ से आपने जो क्लिक कर रहे थे यहाँ से function remove हो गया, तो आपको कह रहा है कि एरर आ रहा है, आप इसको काइंडली चेक कर लें। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर इसको, मैं आपको Future function सिखाता हूँ, ठीक है। Future, अब आप यहाँ पर सिंपली लिखेंगे Future, ठीक है। अब इस Future function को एक वैल्यू चाहिए, एक वैल्यू चाहिए, ठीक है, Future, और इसको वैल्यू चाहिए। वो Future इंटीजर भी हो सकता है। देखें function है ना, function की डेटा टाइप्स होती हैं, अभी बताया। अभी Future function है तो Future functions की भी डेटा टाइप्स होती हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर वॉइड कर देता हूँ, ठीक है, कि इसकी कोई रिटर्न टाइप नहीं है, और इसका मैं ने, नेम कर देता हूँ फॉर एग्जांपल आसिफ ताज ही कर देता हूँ, आसिफ ताज, ठीक है। और ये अगेन सिमिलरली वही फंक्शंस की आ, सारा फंक्शंस वाला काम है, ठीक है। आसिफ ताज, ये देख रहे हैं, Future void आसिफ ताज। लेकिन अब आपको यहाँ पर ये एरर दे रहा है। एरर क्यों दे रहा है? वो कह रहा है कि सर ये Future function है तो आप यहाँ पर एसिंक कीवर्ड यूज़ करेंगे, ठीक है। अब ये एसिंक कीवर्ड जो है ना, ये बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल मैं अब इसकी आपको ना बताता हूँ कि ये क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये एसिंक कीवर्ड जो है ना, ये आपके Future function के साथ सिंक है, ठीक है। सो ये क्या है, आपके Future functions के साथ सिंक है, ठीक है। सो अब ये Future function और ये एसिंक्रोनस की, एसिंक्रोनस, ये जो आपका एसिंक कीवर्ड है, ये दोनों आपस में इनकी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की केमिस्ट्री है, ठीक है। अब केमिस्ट्री क्या है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सर केमिस्ट्री इसकी ये है ना कि आपका जो कोड है, ठीक है, अब यहाँ पर कोई Future function परफॉर्म करेगा लेकिन उसको ये नहीं पता कि वो कब तक परफॉर्म करेगा। तो ये एसिंक कीवर्ड जब आप यूज़ कर लेते हैं तो आपने इसके साथ यूज़ करना होता है await. Await is a keyword, ठीक है। सो अब देखें फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखें, मैं एक Future, मैं क्या करता हूँ Future, ठीक है, Future डॉट डिले। अब मैं यहाँ पर एक मेरे पास एक Flutter की प्रॉपर्टी है Future डॉट डिले, और इसको मैं यहाँ पर क्या करता हूँ ड्यूरेशन, ओके ड्यूरेशन, और ड्यूरेशन में मैं इसको प्रोवाइड कर देता हूँ सेकंड्स, और सेकंड्स फॉर एग्जांपल इसको मैं कहता हूँ टेन, और यहाँ पर मैं प्रिंट करवाता हूँ प्रिंट Delayed, okay, D E L A Y delayed, okay, और मैं इसको थोड़ा सा आउट कर देता हूँ, ठीक है। अब आप देखिएगा बड़ी मज़े का कॉन्सेप्ट मैं सिखा रहा हूँ। अभी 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 इसका कुछ अभी अभी तक मैंने आ, कुछ खास एक्सप्लेनेशन नहीं की, लेकिन मैं आपको सिखा रहा हूँ। अब देखें ये आसिफ ताज वाला फंक्शन जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो मैंने इसको कॉल कर लिया। कॉल करने के बाद रन में आ जाएं, ओके। अब होना क्या चाहिए, होना ये चाहिए जब ये फंक्शन कॉल हो तो ये फ्यूचर डॉट डिले, यहाँ पर इस डिले को 10 सेकंड्स यहाँ पर वेट करना चाहिए। वेट करने के बाद ये प्रिंट करना चाहिए डिले, लेकिन इस तरह इस ऐसे नहीं होगा। मैं इसको रन कर देता हूँ और जैसे ही यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा अपने इस क्लिक बटन पे तो ये देखें मेरे पास डिलेड डिले यहाँ पर प्रिंट हो गया। अब यही सारी गेम है फ्यूचर फंक्शंस की। और फ्यूचर फंक्शंस आपको कहते हैं कि सर आपने वेट करना है जब तक आपके पास आपका डिज़ायर रिजल्ट नहीं आ जाता। और वेट अगर आप करना चाहते हैं तो वेट के लिए हमारे पास यहाँ पर फिर एक प्रॉपर्टी होती है, उसको हम कहते हैं अवेट। अब ये एसिंक्रोनस फंक्शन और ये वेट आपस में कनेक्टेड हैं। ये अवेट इस एसिंक्रोनस फंक्शन को बता रहा है कि सर आपने इस, ये फ्यूचर है, ये एसिंक्रोनस है और ये अवेट है, ठीक है। अब ये एसिंक्रोनस और ये अवेट आपस में कनेक्टेड है क्योंकि एसिंक है, आपस में कनेक्टेड है। और ये अवेट इस फ्यूचर फंक्शन, इस, इस फंक्शन को यहाँ पर आपस में कनेक्टेड है, तो ये अवेट इसको यहाँ पर वेट करवाएगा जब तक आपके ये फंक्शंस परफॉर्म नहीं हो जाते। जब इसका रिजल्ट आपके पास आ जाएगा तब वो नीचे जाएगा, वरना वो वेट करेगा, वरना वो आगे नहीं जाएगा, ठीक है। अगर आप इस एसिंक्रोनस को यहाँ से रिमूव कर दें तो ये अवेट आप नहीं यूज़ कर सकते। क्यों? कि मैंने जिस तरह आपको कहा एसिंक्रोनस फंक्शन आपको हेल्प करता है कि आप अवेट कीवर्ड यूज़ करें और अपने अपने चीज़ों के लिए आप वेट करें जब तक आपके पास आपका डिज़ायर रिजल्ट नहीं आ जाता, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पर मैं ड्यूरेशन को कम कर देता हूँ, फॉर एग्जांपल 3 सेकंड कर देता हूँ, सेव करता हूँ, ठीक है। अब देखें मैं जैसे ही क्लिक करूँगा ना तो यहाँ पर 1 2 3 4 5 और देखें 3 सेकंड्स के बाद आपके पास यहाँ पर डिले प्रिंट हुआ है। अब यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं इसको 5 कर देता हूँ, सेव करता हूँ और देन अगेन मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यू विल सी सी हम अब हम 5 सेकंड वेट करेंगे। सो 5 सेकंड के बाद आपके पास ये डिले प्रिंट हो रहा है, ठीक है। अब यही इसका फीचर है फ्यूचर फंक्शंस का। फ्यूचर फंक्शन आपको हेल्प करते हैं कि सर आप वेट करें जब तक आपका रिजल्ट नहीं आ जाता, और ये फ्यूचर फंक्शन आपको बहुत जगह हेल्प करता है आपके कुछ टास्क परफॉर्म करने के लिए, जहाँ पर आप कुछ डिले क्रिएट करवाना चाहते हैं, जहाँ पर आप वेट करते हैं फ्यूचर फंक्शंस के लिए। फ्यूचर फंक्शंस का आपको और बेनिफिट या और डिटेल में समझ आएगी नेक्स्ट चैप्टर में। यहाँ तक आपको सिर्फ इतना ही समझ लें कि फ्यूचर फंक्शंस के कोर कॉन्सेप्ट क्या है।
ठीक है। अगेन सेकंड चीज़, Future function सिर्फ वॉइड रिटर्न नहीं करते, ये किसी भी किस्म की डेटा टाइप को रिटर्न कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इंटीजर, तो अब आपने यहाँ से इसको रिटर्न करवाना है इंटीजर। ओके, फंक्शंस में बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अगर ये स्ट्रिंग है, ओके, स्ट्रिंग का वेट कर रहा है, तो यहाँ पर आपको उसको रिटर्न करवाना है, अ, स्ट्रिंग, ठीक है, सिंगल कोट्स में, याद रखिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इस Future function की जो डेटा टाइप है वो इजीली आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, रिमूव कर दिया मैंने इसको, यहाँ से भी रिमूव कर दिया। अब हम आ जाते हैं शेड प्रेफरेंसेस के ऊपर। अब शेड प्रेफरेंसेस भी ना इसी तरह से काम करती हैं। शेड प्रेफरेंसेस भी वेट करती हैं अपनी डिज़ायर, डिज़ायर वैल्यू को गेट करने के लिए, इनिशियलाइज होने के लिए। तब तक आपने यूज़र को वेट करवाना होता है। तो वेट किस तरह से करवाते हैं वो मैंने आपको बता दिया कि Future function use करेंगे, एसिंक यूज़ करेंगे। अब वेट करवाना है तो एसिंक function, और एसिंक function में आप उसको अवेट बताएंगे कि सर आप यहाँ पर वेट करें जब तक आपका काम नहीं हो जाता। तो आप वेट करेंगे, जब आपका काम हो जाएगा मैं आपको उसका रिज़ल्ट रिटर्न करवा दूंगा और फिर उस रिज़ल्ट के बेस के ऊपर आप कुछ एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। अब कुछ फंक्शंस होते हैं वो इतने फास्ट होते हैं जहाँ पर आप वेट तो कर रहे होते हैं using async and await function, wait कर रहे होते हैं लेकिन आपको फील हो, फील नहीं हो रहा होता कि आप वेट कर रहे हैं, ठीक है। सो अब हम आते हैं शेड प्रेफरेंसेस के ऊपर। अब शेड प्रेफरेंसेस के लिए इम्पोर्ट, इम्पॉर्टेंट है कि आप गूगल में चले जाएं और यहाँ पर पब, पब डॉट डेफ के ऊपर आ जाएं, ठीक है। पब डॉट डेफ में यहाँ पर शेड प्रेफरेंस, यहाँ पर देखें ये आपको ऑटो ऑटो सजेशन दे रहा है। शेड प्रेफरेंस पे आ जाएं और शेड प्रेफरेंस में आपने ये शेड प्रेफरेंस में जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा लाइक्स हैं आपने इसको यहाँ से कॉपी करना है, इंस्टॉलेशन में आ जाना है। इंस्टॉलेशन में यहाँ पर शेड प्रेफरेंस में यहाँ पे कॉपी इसको कर लें। कॉपी करने के बाद लास्ट चैप्टर में सिखा चुका हूँ, pubspec dot yaml file में आ जाएं। यामल फाइल में यहाँ पर आने के बाद कुपर्टिनो आइकन्स यहाँ पर पब गेट कर लें। पब गेट करेंगे तो यहाँ पर अगर एग्जिट कोड ज़ीरो आ जाता है या आप टर्मिनल में यहाँ पर आ जाएं और यहाँ पर सिंपली लिखें flutter pub get और इसको गेट कर लें और यहाँ पर आपके पास एग्जिट कोड ज़ीरो आ जाता है तो आपका ये पैकेज ऐड हो गया। ऐड होने के बाद pubspec dot yaml file को क्लोज कर दें, that's it. Okay, अब मैं शेड प्रेफरेंस की रीडमी में आ जाते हैं और रीडमी में देखते हैं कि ये आपको किस तरह की, किस तरह की डिफरेंट, आ, चीज़ों को आप इसके साथ खेल सकते हैं, ठीक है। सो इसके ऊपर अभी हम बात करते हैं। Okay, so remember one thing, अगर आपने शेड प्रेफरेंसेस को यहाँ पर pubspec dot yaml file में ऐड कर लिया है ना, तो मेक श्योर आप इसको प्रोजेक्ट को किल कर दें यहाँ से, ठीक है। इसको दोबारा से रीस्टार्ट कर लें। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि शेड प्रेफरेंसेस में एक, एक इशू ये है कि जब भी आप इस पैकेज को ऐड करते हैं तो ये ऐड नहीं होता और ये, ये चाहता है कि आपको इसको रीस्टार्ट करें। सो मेक श्योर आप इसको रीस्टार्ट कर लें एंड then आप यहाँ पर इस पैकेज के ऊपर आ जाएँ, ठीक है। फिर अपने प्रोजेक्ट को दोबारा से रीस्टार्ट कर लें। फॉर the time being हम देखते हैं कि ये काम किस तरह से करता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें इसकी डॉक्यूमेंटेशन में क्लियर कट सब कुछ मेंशन है। Data may be persisted at disk and there is no guarantee that writes will persisted disk after returning so the plugin. Okay, so ये इसकी कुछ डेफिनेशंस लिखी हुई है और यहाँ पर आपको बता रहा है कि आप किस किस्म का डेटा आप इसके अंदर स्टोर कर सकते हैं। ये आपको बता रहा है आप इसमें इंटीजर डेटा स्टोर कर सकते हैं, डबल डेटा स्टोर कर सकते हैं, बुलियन स्टोर कर सकते हैं, स्ट्रिंग्स और लिस्ट भी आप स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर ये आपको बता रहा है कि किन किन वर्जन्स को सपोर्ट करता है। ये Android, iOS, Linux, mix, Mac operating system, web को भी सपोर्ट कर रहा है और विंडोज़ को भी सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। एंड then यहाँ पर इसकी एक राइट, यहाँ पर इसकी एक आप लोगों को बताया गया है कि ये किस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये इसकी आ, वो की गई है, क्या कहते हैं, आ, एक एग्जांपल आपको प्रोवाइड की गई है, लेकिन एग्जांपल में अब मैं आपको करवाता हूँ कि वो किस तरह से काम करती है। एंड then अगर आपको डेटा आप रिमूव करना चाहते हैं तो वो किस तरह से आप रिमूव करेंगे, वो हम फुल एप्लीकेशन बनाते हैं, फिर मैं उसके अंदर आपको बनाना बताना सिखाता हूँ, ठीक है। सो लेट्स गो एंड अब हम सेम इसी बटन पर है ना, अब हम शेयर्ड प्रेफरेंसेस को हमने ऐड कर लिया है। तो अब आपने शेयर्ड प्रेफरेंसेस में कोई डेटा स्टोर करना है ना, तो सबसे पहले आपने उसको इनिशियलाइज़ करना है, ठीक है। सो अब अब रिमेंबर जब आप उसको इनिशियलाइज़ करेंगे तो it is an async function, ठीक है। सो अब हम क्या करेंगे, अब मैं शेयर्ड प्रेफरेंस देखें, Shared Preference ये मेरे पास आ गया, इसको मैं इनिशियलाइज़ करता हूँ। Shared preference is equal to shared preference dot get instance. अब आप देखें यहाँ पर आपने एक चीज़ नोट की होगी, गॉट इंस्टेंस, और ये आपको बता रहा है कि ये Future function है, got instance is a future function, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, ये आपके लिए चीज़ें इनिशियलाइज कर रहा है आपकी मेमोरी में, ठीक है। तो ये इंस्टेंस आपने यहाँ पर इसको गेट कर लिया, लेकिन ये एक Future function है, तो ये कह रहा है कि देखें a value of type future, future shared preference can not be assigned to variable of type shared preference. तो ये आपको कह रहा है कि मैं एक Future function हूँ, तो मुझे आप यहाँ पर अवेट यूज़ करवाएं, ठीक है, ताकि ये जब अवेट, अब देखें अवेट आप ऐसे नहीं यूज़ कर सकते, उसके लिए आपने यहाँ पर ऑन टैप में इस फंक्शन को एसिंक्रोनस बनाना होगा। ये आपका एसिंक्रोनस हो गया, ठीक है। ये, ये लाइन एग्जीक्यूट होगी, तो ये लाइन एग्जीक्यूट होगी, यहाँ पर ये इनिशियलाइज, इनिशियलाइजेशन को चेक करेगा। जब यहाँ पर ये इनिशियलाइजेशन को चेक करेगा तो ये shared preference dot get instance में आप चले जाएं तो ये इसकी डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है। अब ये कोड शायद आपको समझ ना हो, समझ ना आ रहा हो, मुझे समझ आ रहा है फॉर the time being, लेकिन आपको ना आ रहा हो तो आप इसको यहाँ पर इसको रहने दें, ठीक है, इसको रहने दें। और ये गेट इंस्टेंस क्या कर रहा है, ये आपके लिए सारी चीज़ों को बैक एंड में प्रोसेस में सब कुछ इनिशियलाइज कर रहा है और आपको ये रिजल्ट दे रहा है, ठीक है। अब ये Shared Preferences यहाँ पर आपके पास आ गया, आपने एसिंक्रोनस यूज़ कर लिया, यहाँ पर वेट करवा रहे हैं और ये आपके पास इनिशियलाइज हो गया। अब इनिशियलाइजेशन के बाद अब आप इसको S P dot अब आप क्या कर सकते हैं, इसको सेट कर सकते हैं, इसके अंदर वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। तो जब आप यहाँ पर सेट लिखते हैं तो सेट में देखें आपके पास डिफरेंट टाइप्स की आ, वो डेटा टाइप्स आ जाती हैं। स्ट्रिंग, सो फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पर वैल्यू स्टोर की स्ट्रिंग। अच्छा, एक और मज़े की चीज़, इसमें एक होती है की और एक होती है वैल्यू। अब की है, की जो है ना वो की आपको रिप्रेजेंट करती है कि इस की से आपने डेटा को स्टोर किया है। तो मेक श्योर कि वो की आपको याद होनी चाहिए। याद करने की ज़रूरत वैसे है नहीं, क्योंकि आप लोगों के, आप यहाँ पर इस कोड को लिख रहे हैं, अगर आपसे भूल जाती है तो आप वापस आके इस की को चेक कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर कर देता हूँ नेम, ठीक है, और यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या होगी, नेम में यहाँ पर मैंने Asif Taj, okay. Then again मैं आ जाता हूँ S P dot set integer, integer, ठीक है। अब मेरी एज फॉर एग्जांपल इसकी, इसकी की होगी एज, और आसिफ ताज की जो एज है वो है 25 ईयर्स, ठीक है। सो यहाँ पर अब देखें मैंने इसको जैसी स्ट्रिंग में किया तो ये कह रहा है string can not be assign to parameter type integer. तो अब आपने यहाँ पर स्ट्रिंग नहीं इंटीजर यूज़ करना है, ठीक है। अब आप देखिएगा जैसे ही इसको यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा ना, सेव किया मैंने इसको, मैंने क्लिक किया, अब जैसे ही मैंने क्लिक किया तो ये कह रहा है unhandled exception missing plugin no implementation found for the method get all channel. तो मैंने आपको क्या कहा था, मेक श्योर कि जब आप प्रोजेक्ट के अंदर ये ऐड करते हैं, आपकी जो शेयर्ड प्रेफरेंसेस वाली pubspec.yaml में आप चीज़ों को ऐड करते हैं तो आप अपने प्रोजेक्ट को दोबारा से रन कर लें। अगर आप रन नहीं करेंगे तो इशू क्या होगा कि आपके पास ये प्लगइन इनिशियलाइज नहीं होगी और फिर आपको इस तरह का एरर आएगा जो आप रियल टाइम में देख चुके हैं। सो मुझे खुशी है कि आप रियल टाइम में देख चुके हैं। सो नेक्स्ट टाइम आपके पास इस तरह, इस टाइप का एरर आएगा तो आप समझ जाएंगे। किसी भी प्लगइन, कोई भी प्लगइन जब आप ऐड करते हैं, कोई भी पैकेज ऐड करते हैं pubspec.yaml file में, तो आपके पास इस टाइप का एरर आएगा तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अब ये इशू जो है ये प्लगइन साइड का इशू है। सो इसको मैं, मुझे चाहिए कि मैं अपने प्रोजेक्ट को रीस्टार्ट कर लूँ। अब आप देखें जब इसको क्लिक किया तो अब आपके पास कुछ भी नहीं आ रहा, लेकिन आपके पास ये वैल्यू स्टोर हो गई है। तो इस तरह से आप शेयर्ड प्रेफरेंस में वैल्यू स्टोर करते हैं। अब ये देखें ये वैल्यू स्टोर हो चुकी है और ये आपकी जो, जो आपकी जो ऐप है ना, जो आपकी वो होती है फाइल मैनेजर होता है, फाइल मैनेजर में जाएं और उसमें फिर पैकेजेस होते हैं, पैकेजेस में जाएं, पैकेजेस में आपकी ऐप की नेम के अगेंस्ट जो भी आपकी ऐप का जो पैकेज होगा वो यहाँ पर अवेलेबल होगा और उसमें ये डेटा स्टोर हो चुका है, लेकिन ये इनक्रिप्टेड है सो आपको नज़र नहीं आएगा, ठीक है। The next thing is अब हम इसको गेट किस तरह कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर आ जाएं print, okay, S P dot get. अब देखें गेट में आपसे ये की मांग रहा है, ठीक है, देखें गेट की, तो यहाँ पर आपकी डेटा टाइप क्या है, स्ट्रिंग। मैं फॉर एग्जांपल नेम गेट करना चाहता हूँ तो मैंने गेट स्ट्रिंग डॉट यहाँ पर नेम इसको प्रोवाइड कर दिया और ये मैंने प्रिंट कर दिया, सेव कर लिया। ओके, सेव किया तो यहाँ पर देखें मेरा नेम आ चुका है। अगेन ये प्रिंट, और यहाँ पर एस पी डॉट, अब मैं देखें गेट इंटीजर कर रहा हूँ, ठीक है, इंटीजर गेट इंटीजर, और इसकी की क्या है, नेम, ओके। तो यहाँ पर मैं टू स्ट्रिंग ऐड करूँगा ताकि ये इंटीजर यहाँ पर एरर दे देता मुझे, तो मैंने टू स्ट्रिंग किया तो यहाँ पर देखें मेरे पास मेरी एज भी आ गई। तो ये कितना सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आ, कितना सिंपल सा कॉन्सेप्ट है ना। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर एस पी, मैं अगेन एक बुलियन को यूज़ करता हूँ, S P, okay, S P dot set boolean, ठीक है। सो इसको मैं एक नेम देता हूँ, for example is login, okay, and then इस लॉगिन के बाद आप यहाँ पर इसको कर दें फॉर एग्जांपल फॉल्स, ओके। और यहाँ पर आप आ जाएं प्रिंट में, और प्रिंट में यहाँ पर आप आ जाएं गेट बुलियन, गेट बुलियन, और इसको आप ये वाली की प्रोवाइड करेंगे। मेक श्योर अगर आप की सेम नहीं प्रोवाइड करते ना तो फिर आपको ये एरर देगा, ठीक है। सो ये आपके पास की आ गई और उसको मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर देखें आपके पास फॉल्स प्रिंट हो गया। जो जो वैल्यू आपने स्टोर की वो आपने गेट कर ली, ठीक है। गेट किस तरह से की, आपने फ्यूचर फंक्शन यूज़ किया। अभी भी समझ नहीं है, नो वरीज, आपको समझ आ जाएगी क्योंकि जब हम अभी हम प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बनाएंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे एंड ऐसे क्लियर होंगे कि ज़िंदगी भर आपको ना Shared Preference में कभी कोई इशू नहीं आएगा। ये था एक तरीका। अब नेक्स्ट चीज़ जो है वो हमने क्या करनी है, फॉर एग्जांपल आप चाहते हैं आप किसी वैल्यू को रिमूव करना चाहते हैं, मतलब उसका यूज़ ख़त्म हो गया, बस आप उसकी, आप उसको रिमूव करना चाहते हैं, तो अब आप यहाँ पर आ जाएंगे रिमूव और इसको की प्रोवाइड करेंगे। मैंने यहाँ देखे रिमूव और मैंने यहाँ से नेम, नेम ये मैंने की प्रोवाइड की, तो अब ये वैल्यू वहाँ से डिलीट हो जाएगी। और मैं अगेन फॉर एग्जांपल यहाँ पर प्रिंट करता हूँ, एक तो मैंने इसको रिमूव कर दिया, ओके, यहाँ पर देखें नेम को मैंने क्या किया, यहाँ से इसको मैंने नेम को रिमूव कर लिया और ये नेम यहाँ से मैंने प्रिंट की जगह यहाँ पर दोबारा प्रिंट कर दिया। मैं चेक करूँ कि क्या मेरी वैल्यू रिमूव हुई है, ठीक है, और मैं रन में आ जाता हूँ, उसको मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर देखें वैल्यू आ रही है नल। इसका मतलब क्या है कि आपकी जो वैल्यू जो मैंने स्टोर की थी वो रिमूव हो चुकी है, ठीक है। अब मैं अगेन समझाता हूँ। अब हुआ क्या है, Shared Preference मैंने यहाँ पर इनिशियलाइज़ किया, वो कह रहा है इनिशियलाइज़ करने के लिए आप इसको वेट करवाएं, वेट हो गया, सारी इनिशियलाइज हो गया, सारी प्रॉपर्टीज इस इनिशियलाइज, इनिशियलाइज, इनिशियलाइज़र में आ गई। हम इसको नेम स्टोर कर रहे हैं, एज स्टोर कर रहे हैं और बुलियन स्टोर कर रहे हैं, फिर हम उनको प्रिंट कर रहे हैं और प्रिंट करने के बाद मैं नेम को रिमूव कर रहा हूँ सेम की के साथ। अगर मैं की गलत दूंगा तो ये काम नहीं करेगा, याद रखिए की सेम होनी चाहिए। और मैं फिर प्रिंट कर रहा हूँ तो मुझे नल वैल्यू रिटर्न कर रहा है, वो कह रहा है कि सर आप ऑलरेडी लॉग इन हो चुके हैं, so kindly don't misuse the system, ठीक है। सो आप यहाँ से रिमूव कर लिया। Okay, pretty good. I think we are really going great. कितने कॉन्सेप्ट कर कॉन्सेप्ट्स कवर कर लिए हमने? इनिट, हमने Splash screen कवर कर ली, हमने इनिट फंक्शन को देखा वो किस तरह से काम करता है, हमने फंक्शंस के बारे में इन जनरल बात की कि फंक्शंस कितने टाइप की होती हैं, उनकी डेटा टाइप्स क्या होती हैं। फिर हमने फ्यूचर फंक्शंस के बारे में बात की, फ्यूचर फंक्शंस की डेटा टाइप के बारे में बात की, एसिंक्रोनस फंक्शंस के बारे में बात की, वेट फंक्शंस के बारे में बात की, और फाइनली हमने Shared Preference भी सीख ली। अब आप, मेरा ये मानना है कि जब भी आप कोई कॉन्सेप्ट सीखते हैं, जब तक आप उससे कोई एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन नहीं बनाते तो आप उसको नहीं सही तरीके से सीख पाते। अब ये हमने सीख ली है ना, अब हम इसको और अच्छे तरीके से तब सीखेंगे जब हम इसके ऊपर एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस बना लेंगे, ठीक है। सो मैं इन सारी चीज़ों को यहाँ से कर देता हूँ रिमूव, ओके। और अब मैं बनाता हूँ सिंपल एक लॉगिन का पेज, ठीक है। मैं अब यहाँ थोड़ा सा फास्ट मूव करूँगा, मैं ऑलरेडी आप लोगों को लॉगिन बना चुका हूँ बिकॉज टाइम वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो ऐप बार, ऐप बार में टाइटल, ओके, टाइटल में यहाँ पर टेक्स्ट और टेक्स्ट में यहाँ पर फॉर एग्जांपल हम कर देते हैं लॉगिन और सेंटर में हम कर देते हैं ट्रू। और अब देखें ये बैक की बैक एरो आ रहा है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि बैक एरो ना आए तो यहाँ पर आपने ए, यहाँ पर सिंपली टाइप करें ए ऑटोमेटिकली इम्प्लीफाई लीडिंग और इसको आप कर दें फॉल्स। फॉल्स सेट किया, आपके पास ये एरो हो गया remove. The next thing, next thing अब हमने क्या करना है, अब हमने यहाँ पर यूज़र से टेक्स्ट फील्ड लेनी है, ठीक है। तो for example text, text T E X text form field, okay, and then यहाँ पर टेक्स्ट फॉर्म फील्ड में अब आप क्या कर रहे हैं, text form field, okay, and text form field में सो हम लोग क्या चेक करें, so for example text form field में हम ओके या सो इसकी प्रॉपर्टी होती है decoration, decoration, okay, so input, input decoration, okay, no input box decoration, let's say what it is accepting, मैं भूल रहा हूँ, ठीक है। देखें मुझे भी चीज़ें भूल जाती हैं, सो आपने इसके ऊपर बिल्कुल भी घबराना नहीं है, ठीक है। सो इनपुट डेकोरेशन एंड यहाँ पर आप आ जाएं हिंट, ओके, एंड हिंट में आप इसको प्रोवाइड कर दें ईमेल, ओके, एंड यहाँ पर आप आ जाएं इसको ये कर दें, ऐड कर दें सिंपल सा क्या कहते हैं इसको, ये आपने कॉमा ऐड कर दिया। एनीवेज नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट थिंग अब आपने क्या करना है, अब आपने इसको यहाँ से कॉपी करना है, अगेन नीचे पेस्ट कर दें और इसको आप हिंट प्रोवाइड कर दें पासवर्ड, और इन दोनों के बीच में देखें स्पेस नहीं है तो यहाँ पर आप आ जाएं साइज बॉक्स यूज़ कर लें, इसको आप हाइट दे दें फॉर एग्जांपल ट्वेंटी पिक्सल, तो इन दोनों के बीच में अच्छी सी स्पेस आ गई है। और देखें आपके बटन और पासवर्ड में स्पेस नहीं है तो इसको अगेन साइज बॉक्स को कॉपी करके यहाँ पर आप पेस्ट कर दें फॉर एग्जांपल ट्वेंटी फोर्टी, ठीक है, 40 आपने कर दिया तो ये कुछ अच्छा खासा बन गया, ठीक है, अच्छा खासा डिफरेंस आ गया। नेक्स्ट थिंग ये है कि अब आपने यहाँ पर जो वैल्यू स्टोर ऐड कर रहे हैं, जो वैल्यू यहाँ पर आप ऐड करेंगे उसको किस चीज़ में स्टोर करना है, तो उसके लिए हमारे पास होते हैं कंट्रोलर। अब ये कंट्रोलर वाला कॉन्सेप्ट न्यू है तो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप आ जाएँ, final email controller is equal to text editing, text editing controller, okay, and similarly final, okay, और यहाँ पर आप आ जाएं पासवर्ड कंट्रोलर और यहाँ पर आप आ जाएं टेक्स्ट एडिटिंग कंट्रोलर, ठीक है। अब ये कंट्रोलर क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल आप जो भी वैल्यू इसके अंदर स्टोर करते हैं ना, तो वो इस कंट्रोलर में स्टोर हो जाएगी। फॉर एग्जांपल पासवर्ड वाली पासवर्ड में और ईमेल वाली ईमेल में। तो यहाँ पर ये देखें, ये ईमेल वाली जो टेक्स्ट फॉर्म फील्ड है ना, सो यहाँ पर इसको कंट्रोलर प्रोवाइड कर दें ईमेल कंट्रोलर, ओके। और ये जो पासवर्ड वाली फील्ड है ना, इसमें आप इसको कंट्रोलर प्रोवाइड कर दें आप पासवर्ड कंट्रोलर, ठीक है, हो गया, दैट्स इट। अब नेक्स्ट चीज़ हमने क्या करनी है, अब जब हम इसके ऊपर क्लिक करें ना, ठीक है, जब हम इसके ऊपर क्लिक करें तो हमने क्या करना है, हमने चेक करना है कि क्या यूज़र ने ऑलरेडी फॉर्म, मतलब ये इसके अंदर कुछ वैल्यू इंटर कर रखी है या नहीं, ठीक है। Is it a good way, it's a good idea to do it right now और not, so I think let's do it. So हम कर लेते हैं, ठीक है। अब हमारे पास एक विजिट होता है, उसको हम कहते हैं फॉर्म। अब वो फॉर्म क्या करता है, वो इन चीज़ों को वैलिडेट करता है कि क्या यूज़र ने यहाँ पर कोई वैल्यू इंटर कर रखी है या नहीं, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं, final form data is equal to form state, okay, form state, और यहाँ पर आप इसको कर देते हैं global key, okay, so not global key, okay, so form state, और यहाँ पर आप, मैं कुछ भूल रहा हूँ, global key, okay, and form state like this, okay. देखें ये आपके पास फॉर्म की स्टेट है कि form, I think it's not a good idea to do it here, यहाँ पर आपको समझ नहीं आएगा, फॉर द टाइम बीइंग इसको रहने देते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यूज़र का ईमेल और पासवर्ड वो है, यूज़र ने अपना ईमेल एंटर किया, पासवर्ड एंटर किया, ठीक है। और यहाँ पर अब आप चेक कर रहे हैं कि यूज़र की वो क्या है, एज क्या है। सो फॉर एग्जांपल अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से ये फर्स्ट वाले को छोड़ के नीचे आ जाऊँगा, प्रिंट करूँगा, ओके, और यहाँ पर मैं इसकी कर देता हूँ for example age, okay, age, और यहाँ पर देखें अब सेम कंट्रोलर है ना, इसको मैं सेव करता हूँ तो यहाँ पर देखें जब मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ तो ऊपर भी डेटा टाइप हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये सेम कंट्रोलर आपस में शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप आ जाएँ, इसको नीचे कॉपी कर दें और कॉपी करने के बाद आप इसको फॉर एग्जांपल यहाँ पर कह दें एज कंट्रोलर, ओके, और ये एज वाला कंट्रोलर जो है वो आप इस एज कंट्रोलर को प्रोवाइड कर दें। तो आप देखें ये डिफरेंट हो गया और ये डिफरेंट हो गया है, ठीक है।
अगेन कीबोर्ड की कंट्रोलर का टाइप एक होती है keyboard. So for example keyboard type, तो ये एक्सेप्ट करता है इनपुट, ये ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, input keyboard input type, okay. और यहाँ पर फॉर एग्जांपल एज है तो वो इंटीजर ही होगा, तो मैं इसको यहाँ पर नंबर प्रोवाइड कर दूंगा। तो अब आपके पास जब कीबोर्ड ओपन होगा तो आपको यहाँ पर नंबर प्रोवाइड करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ है और वो ये है कि जब मैं इसके ऊपर इसके ऊपर क्लिक करूँगा, जब यूज़र लॉगिन हो जाए, जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, ठीक है, तो यूज़र को हम क्या करेंगे, लॉगिन करवाएंगे, ओके। और उसके लिए हमने क्या सीखा था, शेड प्रेफरेंसेस को हम हम यूज़र का जो डेटा है वो शेड प्रेफरेंसेस में स्टोर करेंगे, ओके। अब आप देखिएगा बड़ा मज़े की चीज़ है। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, shared preference S P is equal to shared preference dot get instance, okay, ये ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब आप देखें यहाँ पर आपको एरर दे रहा है, कह रहा है कि आप मुझे यहाँ पर वेट तो करवाएं मेरा भाई, यहाँ पर वेट करें ताकि आपका जो टास्क है वो कंप्लीट हो जाए, ओके। वेट किया और अब हम क्या करेंगे, S P S P dot get, okay no sorry set, S P dot set string, okay. और अब हम यहाँ पर इसके अंदर डेटा स्टोर करेंगे, ओके। सो अब हम क्या करेंगे, हम डेटा स्टोर करेंगे, ठीक है। जब हम यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे, हम यूजर से उसका ईमेल, उसका password, okay. So password mostly store नहीं करते, it's not a good idea कि आप पासवर्ड पासवर्ड को स्टोर करें। सो हम पासवर्ड को नहीं करेंगे, हम उसकी एज और हम चेक करेंगे कि यूज़र लॉगिन है या नहीं, ठीक है। और लास्ट में मैं फिर इसमें एक और चीज़ ऐड करूँगा कि हम इसको मल्टी रोल बेस्ड एप्लीकेशन किस तरह बनाते हैं, वो मैं अभी नहीं सिखाऊंगा, वो लास्ट में सिखाऊंगा। उसकी पीछे एक रीज़न है ताकि आपको ये भी आपको ये सीख सकेंगे अगर आप एक एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन के अंदर चेंजेस कर रहे हैं तो वो किस तरह से कर सकते हैं, ताकि आपको इसका भी आइडिया हो सके, ठीक है। अब यहाँ पर की में मैं फॉर एग्जांपल ईमेल यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। एंड then यहाँ पर ईमेल में क्या होगा, ईमेल कंट्रोलर, ठीक है, क्योंकि ईमेल का जो टेक्स्ट है वो कंट्रोलर में ऐड हो रहा है ना, तो यहाँ पर text dot to string and then similarly यहाँ पर इस की को मैं सेट कर लेता हूँ ईमेल, एंड then यहाँ पर मैं एस पी डॉट स्ट्रिंग और यहाँ पर फॉर एग्जांपल एज, और यहाँ पर मैं करूँगा एज कंट्रोलर, एंड then यहाँ पर जो थर्ड चीज़ होगी वो मैं करूँगा S P dot set string, और एज को अब यहाँ पर देखें मैंने स्ट्रिंग एज अ स्ट्रिंग वो कर रहा हूँ, जबकि या सो ये एज कंट्रोलर है और ये टेक्स्ट है ना, तो यहाँ पर मैं इसको टेक्स्ट एज को जो मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर इसको स्ट्रिंग यूज़ कर रहा हूँ। अगर लास्ट एग्जांपल आपको देखो तो उसको हमने इंटीजर यूज़ किया था, ठीक है। So it's totally your choice, आप उसको किस तरह से करते हैं। देन यहाँ पर हम इसको करते हैं सेट बूलियन, और इसको मैं यहाँ पर की यूज़ करता हूँ इस लॉगिन, ओके। जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो फॉर जब इसके ऊपर मैंने क्लिक किया तो यूज़र अब क्या हो गया लॉगिन, तो मैं इसको कर दूंगा ट्रू, ओके। सो ये क्या हो गया ट्रू, यहाँ पर मैंने इसको सेट कर दिया ट्रू। और अब मैंने क्या करना है, अब मैं यहाँ से नेविगेटर डॉट पुश, ओके, और इसको अब मैं जब यूज़र लॉगिन हो जाए तो उसको मैं लेकर जाऊंगा मटीरियल पेज राउट, कॉन्टेक्स्ट, ओके, और ओके सॉरी, सो यहाँ पर हम आ जाते हैं नीचे और यहाँ पर इसको मैं पास कर दूंगा कॉन्टेक्स्ट, और कहाँ पर जाना है, हमने अपनी होम स्क्रीन के ऊपर जाना है, ठीक है। सो अब आप देखिएगा मैंने इसको सेव कर दिया। ओके, सेव करने के बाद अब मेक श्योर कर लें कि यहाँ पर यूज़र ने सारी डिटेल्स इंटर कर दी हों, A X I F T A J at the rate of Gmail dot com. Okay, यहाँ पर देखें मैंने इसको email Gmail dot com, okay, and password is one two three four five six, मैंने स्टोर नहीं किया, एंड then as जो है मेरी वो है 25, और जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो मेरा डेटा जो है वो Shared Preference में यहाँ पर स्टोर हो जाएगा, और इस लॉगिन का जो फ्लैग है, बूलियन फ्लैग है, वो ट्रू कर दूंगा कि मैं लॉगिन हो चुका हूँ। और जैसे ही मैं लॉगिन हुआ हूँ तो यहाँ पर देखें मैं चला गया हूँ होम स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। अब आप यहाँ पर आ जाएं होम स्क्रीन में, होम स्क्रीन, और होम स्क्रीन में यहाँ पर आप एक बड़ा सा टेक्स्ट जो है वो यहाँ पर प्रिंट करवा दें, ठीक है। So for example home, home screen, ठीक है। सो होम स्क्रीन, और यहाँ पर आप सेमी कॉलन ऐड कर दें, और semi colon, sorry semi colon add नहीं करना, होम स्क्रीन, ओके। और इसको अब आप सेंटर में करने के लिए क्या करें, यहाँ पर होम स्क्रीन, ओके, ये कॉलम जो है मेन एक्सिस, इसकी जो प्रॉपर्टी है वो आप इसको यहाँ पर, आ, मेन एक्सिस सेंटर कर दें, और क्रॉस एक्सिस भी, क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट वो भी सेंटर कर दें, ओके, सेंटर कर दें तो ये सेंटर में आ जाएगा। तो अब आप यहाँ पर देखें होम स्क्रीन के ऊपर आ गए हैं, ओके। अब आप देखें मैंने क्लिक किया इसके ऊपर, अगेन मैंने रन किया, मैं यहाँ पर Splash screen आएगी, Splash screen के बाद लॉगिन स्क्रीन पे आ गया हूँ। अब मैंने Shared Preference में डेटा स्टोर कर दिया, अब मैंने चेक करना है कि क्या मेरा यूज़र ऑलरेडी लॉग्ड इन है। अगर लॉग्ड इन है तो आपने एक एक्शन परफॉर्म करना है, अगर लॉग इन नहीं है तो आपने दूसरा एक्शन परफॉर्म करना है। अब हमने इस चीज़ को चेक करना है, और इस चीज़ को चेक करने के लिए अब आपने क्या करना है, आपने चले जाना है अपनी Splash screen में, ओके। ये है हमारी Splash screen. अब Splash screen में यहाँ पर हम एक function कर देते हैं, for example void is login के नेम से मैंने एक function क्रिएट किया, ओके। एंड यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा, इस लॉगिन के नेम से मैंने function क्रिएट कर लिया, ओके। और यहाँ पर अगेन मैं Shared Preferences को इनिशियलाइज करूँगा, S P shared preference S P is equal to shared preference, okay, shared preference dot get instance, ये मैंने कर लिया, ओके। एंड गेट इंस्टेंस के बाद अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एस पी डॉट जो चीज़ें मैंने स्टोर की हैं मैं उनको क्या करूँगा, चेक करूँगा क्या वो ऑलरेडी उसमें वो अवेलेबल है या नहीं। तो अब यहाँ पर लॉगिन में आप आ जाएं तो देखें ये इस लॉगिन था, अब मैं इसकी वैल्यू को गेट करूँगा, क्या ये ट्रू है तो मीन्स यूज़र लॉगिन है, आप लॉगिन स्क्रीन पे ना हो। क्या ये फॉल्स है तो फिर आप लॉगिन स्क्रीन पे चले जाओ। अब होना ये चाहिए था मैं लॉगिन था तो मुझे होम स्क्रीन के ऊपर जाना चाहिए था, ठीक है। तो अब मैं Splash screen में आ गया और ये देखें आपके पास एरर आ रहा है, तो आपने क्या करना है, एसिंक्रोनस function और यहाँ पर अवेट, ओके। तो अब ये आपका एरर रिमूव हो, हो जाएगा। एस पी डॉट गेट, और क्या करना है गेट में आपने यहाँ पर अपनी क्या, क्या था इसकी, इसकी की क्या थी, इज लॉगिन, ठीक है। तो अब इज लॉगिन आपके पास यहाँ पर आ गया और अब आप इसको स्टोर करना चाहते हैं तो बूल, ओके, क्योंकि इसकी डेटा टाइप क्या थे, get, sorry S P dot, S P dot get, okay, get आप कर रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर अब आप देखें bool, okay okay, so bool और is login is equal to, और यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं S P dot get is login, और ये आपको एरर दे रहा है, ये कह रहा है कि ये जो है ये नल भी हो सकता है, ठीक है। अगर ये नल हो तो अब क्वेश्चन मार्क यहाँ पर आप ऐड कर दें और इसको कर दें फॉल्स, ठीक है। So again we have seen some, okay, so here we go S P, okay, so ये नल नहीं हो सकता, ओके। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम इसको क्वेश्चन मार्क कर देते हैं, S P dot, S P dot get bool, okay, so yeah now get bool, now it's work, ठीक है। अब देखें इस बुलियन में हमने क्या कर दिया, बुलियन स्टोर कर दिया, ओके, और इसको आप यहाँ पर क्या कर दें, अगर ये बूल है ना, और यहाँ पर देखें आपको कह रहा है ये नल नहीं हो सकता, अगर ये नल है ना तो अब आप इसको क्या कर दें, इसको आप कर दें फॉर एग्जांपल फॉल्स, ठीक है। क्वेश्चन मार्क आप ऐड करेंगे, इस तरह नहीं हो रहा तो हम क्या करते हैं यहाँ पर आ जाते हैं, okay. So yeah is it a good idea to do it like this or not, I am not sure about it, okay. So let's go with this. अगर हमारे पास कोई सिनेरियो आता है तो हम उसको हैंडल कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर इफ स्टेटमेंट में चेक करना है क्या इस लॉगिन, ये जो इस लॉगिन है, क्या इस लॉगिन ये ट्रू है। अब इफ स्टेटमेंट काम किस तरह से करती है, लास्ट वीडियो में बहुत डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूँ आप लोगों को, ठीक है। सो ये इस लॉगिन, यहाँ पर ये आपके पास बूलन, बूलियन आ रहा है और यहाँ पर आपको अगेन ऐड कर रहा है a nullable expression cannot be used as a condition. So what we are missing is boolean sp dot get, and then यहाँ पर अगर question mark if, yeah okay, so मुझसे मिस्टेक हो रही थी, मैं भूल रहा था। याद रखिएगा ये कंडीशन इधर ट्रू होगी या फॉल्स होगी, नल नहीं हो सकती, ठीक है। अगर आपको याद हो तो अभी मैंने कुछ देर पहले जब मैं वैल्यू को रिमूव कर रहा था मेरे पास क्या आ रहा थी, वैल्यू नल आ रही थी, ठीक है। तो अब मैंने क्या कर दी, इसको आ, कर दिया है कि यार अगर इसके अंदर नल वैल्यू है तो आप इसको फॉल्स सेट कर दो। उसके लिए मैंने यहाँ पर डबल क्वेश्चन मार्क यूज़ किया और यहाँ पर क्या कर दिया, इसको फॉल्स सेट कर दिया। तो इस बुलियन में अब वो चेक करेगा गेट बुलियन, गेट बुलियन से इस लॉगिन में अगर ट्रू है तो अब आपने क्या करना है, इसको यहाँ से कॉपी करना है, इस वाले फंक्शन को यहाँ से इसको कॉपी करके यहाँ पर आ गए, ठीक है। और इसको मैं क्या कह रहा हूँ, अगर लॉगिन ट्रू है तो हमने क्या करना है, होम स्क्रीन पे जाना है। एल्स में अगर हमने क्या करना है, एल्स में हमने लॉगिन स्क्रीन पे जाना है। इसको अगेन कॉपी करके इसको हमने लॉगिन स्क्रीन पे जाना है और ये इस लॉगिन वाला जो फंक्शन है इसको हम initState में कॉल कर लेंगे और दैट्स इट।
अब देखिएगा जब मैं रन करूंगा, मैंने रन किया, देखें यहाँ पर Splash screen आएगी और हम चले जाएंगे सीधा होम स्क्रीन के ऊपर। होम स्क्रीन के ऊपर आ गए, ठीक है, आ गए ना। अब हुआ क्या, ये Splash screen रन हुई, इनिट वाला फंक्शन कॉल हुआ, इनिट में ये लॉगिन वाला फंक्शन कॉल हुआ। यहाँ से हमने चेक किया क्या हमारे पास यूज़र ऑलरेडी लॉगिन है, तो वो हमें कह रहा है यस, ठीक है, क्या कह रहा है, यस ऑलरेडी लॉगिन है। तो मैंने कहा फिर होम स्क्रीन पे चले जाओ, तीन सेकंड वेट करो फिर होम स्क्रीन पे चले जाओ, एल्स लॉगिन स्क्रीन पे चले जाओ। अब हम क्या करते हैं, हम लॉगिन स्क्रीन पे जाते हैं और यहाँ से ये जो मेरा लॉगिन स्क्रीन में ये जो मेरा क्लिक वाला फंक्शन था इसको मैं कर देता हूँ लॉगिन, ओके लॉगिन, ओके। और अब मैं क्या करता हूँ, ये वाला पूरा ये सारा कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से लॉगिन वाला, ठीक है, और होम स्क्रीन में चले जाता हूँ और यहाँ पर इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैंने क्या करना है, Shared Preference की ये पैकेज को इंपोर्ट कर लेना है। ये सारी चीज़ें यहाँ से मैंने रिमूव कर देनी है, यहाँ तक, सॉरी यहाँ तक रिमूव कर दी, ठीक है। और अब मैं इसको सेव करता हूँ दोबारा, ओके, और रन कर लेता हूँ। एंड यहाँ पर मैं ऐप बार यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। सो ऐप बार ऊपर से थोड़ा सा बहुत अजीब लग रहा है, app bar title, okay, so title for example is going to be a text widget, और यहाँ पर मैं इसको प्रोवाइड कर देता हूँ home, okay, so let's say home, तो सेव कर दिया और now it's look good. अब देखिए अगेन अगर आपको ये एरो यहाँ पर अच्छा नहीं लग रहा आप इसको रिमूव कर सकते हैं, मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा तो उसके लिए मैंने क्या कहा था, a automatically amplify leading is equal to false, इसको आपने फॉल्स सेट कर दिया, ये आपके पास रिमूव हो गया। एंड then आप इस कॉलम को यहाँ से पैडिंग दे दें, पैडिंग, और यहाँ से फॉर एग्जांपल आप इसको 20 पिक्सल की पैडिंग दे दें हर जगह से। अब मेरा भाई अगर आप देखें तो यहाँ पर आप लॉगिन तो हो चुके हैं और यहाँ से अब देखें ये लॉगिन का टेक्स्ट आ रहा है, तो अब मैं अपने यूज़र को लॉग आउट करना चाहता हूँ, लॉग आउट, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसको लॉग आउट करूँगा तो मैं क्या करूँगा, एस पी, एस पी, देखें यहाँ पर मैंने Shared Preferences को इनिशियलाइज किया हुआ है, S P, okay, S P dot remove, okay, एक है रिमूव जिसमें आप एक ही की वैल्यू को यूज़ करते हैं और रिमूव करते हैं, ठीक है। एक है आपके पास क्लियर, जब आप इसको क्लियर करते हैं ना तो ये सारी जो आपके पास जितना भी डेटा है वो रिमूव हो जाता है, ठीक है। Shared Preferences से वो क्लियर हो जाती हैं एंड then आप अकॉर्डिंगली उसको मैनेज करते हैं। सो मैंने यहाँ पर सारा डेटा क्या किया, क्लियर कर दिया, ओके, सेव कर दिया। अब आप देखें जब मैं लॉग आउट के ऊपर क्लिक करूंगा ना, तो लॉग आउट के ऊपर मैंने क्लिक किया तो ये मुझे लेके जा रहा हूँ होम स्क्रीन के ऊपर। द रीज़न इसके अब जब मैं लॉग आउट हो गया हूँ तो मुझे कहाँ पे जाना चाहिए, लॉग इन स्क्रीन पे, ठीक है। सो मैंने सेव किया इसको, अगेन क्लिक किया, लॉग इन स्क्रीन पे चला गया। अब मैं अगेन इसको रन करता हूँ तो you will see कि मैं अब होम स्क्रीन के ऊपर नहीं जाऊँगा क्योंकि मेरा जो इस लॉगिन वाला जो फंक्शन है वो फॉल्स है, क्योंकि मैंने सारा डेटा क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। तो जब रिमूव कर दिया तो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें फॉल्स सेट हो रहा है, तो यहाँ पर लॉगिन में आ चुका है।
ठीक है। अब आप देखें इस तरह से आप यूज़र का सेशन मैनेज करते हैं। आप यूज़र को लॉगिन करवाते हैं, चेक करते हैं Shared Preference Splash screen पे कि क्या वो लॉगिन है। अगर वो लॉगिन है तो do this function else do this function, ठीक है। आप इस तरह से मैनेज करते हैं और फिर होम स्क्रीन में आ जाते हैं। अब यहाँ पर मैं अगेन क्या करता हूँ, मैं अगेन फॉर एग्जांपल मैं A X I F T H A at the rate of Gmail dot com, okay, password is one two three four five six and then यहाँ पर एज है मेरी 25, ओके 25, और मैं लॉगिन हो जाता हूँ। अब देखें मैं लॉगिन हो गया, होम स्क्रीन पे आ गया। अब मैं चाहता हूँ जो यूज़र का डेटा है वो मैं Shared Preference से गेट करूँ और अपनी स्क्रीन के ऊपर शो करवाऊँ, तो वो भी बड़ा ईजी है, बहुत ही ईजी है। उसके लिए अब आपने करना क्या है, आपने होम स्क्रीन पे आ जाना है। अगेन आपने होम स्क्रीन पे यहाँ पर इनिट function कॉल कर लेना है, इनिट, ओके, और यहाँ पर आप कह दें लोड डेटा, ठीक है, function को, ओके, और अगेन यहाँ पर आप shared preference S P is equal to, is equal to shared preference dot get instance, okay, dot get instance. इस लोड function को आप इनिट में कॉल कर लें, लोड डेटा, ओके, एंड यहाँ पर आप देखें ये एरर दे रहा है, तो आपने क्या करना है, एसिंक्रोनस, एंड यहाँ पर आप यूज़ कर लें अवेट, ओके, एंड then आप क्या कर लें, इसमें यहाँ पर आप वैल्यूज़ को गेट कर लें और शो कर लें। अब फॉर एग्जांपल मेरे पास ईमेल है, तो ईमेल क्या थी, स्ट्रिंग, ओके, ईमेल, तो मैं यहाँ पर इसको empty string for example initialize कर देता हूँ, एंड then यहाँ पर मेरे पास था age, okay, is equal to, तो मैंने यहाँ पर इसको एम्प्टी इनिशियलाइज कर दिया। अब जब मैं यहाँ से गेट कर रहा हूँ वैल्यू, तो मैं ईमेल में क्या स्टोर करूँगा, ईमेल, देखें email, okay, email is equal to S P dot get string, ठीक है, यहाँ पर देखें स्ट्रिंग, ओके, Shared Preference में, और यहाँ से मैंने इसको ईमेल वाली की प्रोवाइड कर दी, तो ये डेटा मेरे पास स्टोर हो जाएगा। और अगेन ये आपको कह रहा है कि अगर फॉर एग्जांपल ईमेल नल है तो फिर आप क्या करें, यहाँ पर इसको एम्प्टी स्ट्रिंग प्रोवाइड कर दें, ओके। अगेन मैं इसको कॉपी कर लूँगा और एज के लिए भी मैं सेम काम करूँगा और यहाँ पर मैं इसको एज प्रोवाइड कर दूंगा। और अब अगेन मैं इसको रन कर लेता हूँ शुरू से, ठीक है। जब मैंने इसको रन किया यहाँ पर, अब मेरी ईमेल और एज में यहाँ पर डेटा स्टोर हो चुका है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर स्टोर हुआ तो मैंने यहाँ पर सेट स्टेट को कॉल नहीं किया, जिसकी वजह से मेरी स्क्रीन दोबारा से रीबिल्ड नहीं हुई। अब मैं इसको दोबारा से सेट स्टेट कर लेता हूँ। ओके, सेट स्टेट तो मैंने I think set state की ज़रूरत थी या नहीं थी, लेकिन अब देखें यहाँ पर हम कुछ डेटा शो नहीं करवा रहे ना, ठीक है। तो अब मैं आ जाता हूँ अपनी होम स्क्रीन वाले टेक्स्ट पे और यहाँ पर मैं रो विजिट यूज़ करता हूँ, row children, okay, and children में मैं for example text, okay, email, यहाँ पर मैं कर लेता हूँ ईमेल और फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगेन टेक्स्ट, और इसमें मैं ऊपर ईमेल जो वेरिएबल मैंने क्रिएट किया उसको मैं यहाँ पर प्रिंट करवा दूंगा। और यहाँ मेन एक्सिस में यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ main axis alignment dot space between, okay, so space between और यहाँ पर सेमी कॉलन और सेव कर देंगे, ठीक है। थोड़ा सा मैं फास्ट जा रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। और यहाँ पर देखें अब ईमेल में आ चुका है आसिफ ताज। होम स्क्रीन को मैं रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से अगेन मैं इसको कॉपी करके नीचे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं कर देता हूँ एज, और अगेन यहाँ पर मैं कर देता हूँ एज और मैं इसको सेव करता हूँ। तो देखें मेरी एज भी आपके पास आ गई है 25 और इन दोनों के बीच में हाइट का थोड़ा सा इशू आ रहा है तो हम कर देते हैं size box, so height is equal to 10 और, और यहाँ पर सेमी कॉलन ऐड कर देते हैं और ये देखें हाइट भी यहाँ पर अब देखें थोड़ा सा अच्छा लग रहा है ना। अब देखें जो यूज़र आपके पास लॉगिन हो चुका है ना उसका तमाम डेटा आ चुका है आपके पास, ठीक है। किस तरह से मैनेज करते हैं, किस तरह से डेटा आता है, सब कुछ आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। किस तरह से लॉगिन का सेशन, अब ये हम बेसिकली यूज़र का सेशन मैनेज कर रहे हैं, किस तरह से मैनेज करते हैं, ठीक है। So this is the power of shared preferences, this is the power of shared preferences जो कि आपको हेल्प करता है session मैनेज करने के लिए। लॉगिन आप कोई भी टेम्प्रेरी डेटा यूज़ कर सकते हैं। अब देखें ये ऑलमोस्ट इस वीडियो की जो लेंथ है ये बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन this is the prime concept जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ होता है एंड एंड बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन आप लोगों को कोई बताता नहीं है, जिसकी वजह से आप लोगों को बहुत ज़्यादा इश्यूज़ आते हैं। सो I don't want कि आपके साथ सेम से आपके पास इस तरह के इश्यूज़ आएँ, आपके जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं उनमें कोई इशू आ जाए, ठीक है। Now the next thing is let's make a log out. And अगर अब मैं यहाँ पर देखें दोबारा से प्रोजेक्ट को रन करके आता हूँ ना, प्रोजेक्ट को रन करने का मतलब ये जब यूज़र लॉग आउट हो चुका है ना, दोबारा से ऐप ओपन करेगा, उसको मैं कहाँ पे लेके जा रहा हूँ कि आप लॉग इन करो पहले, वरना आप ऐप की रेस्ट ऑफ द फंक्शनैलिटीज़ को नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है। So this is how you manage the log in. अब नेक्स्ट थिंग, ये तो एक सिंगल यूज़र था। नेक्स्ट थिंग अब हमने क्या करना है, हमने ये चेक करना है कि अगर user multi role based application में हम किस तरह से सेशन को मैनेज करते हैं। सो, अब हम इसमें ये चेक करेंगे कि यार क्या यूज़र जो लॉगिन हो रहा है उस वो Admin है, Teacher है या सिंपल यूज़र है, तो हम वो चेक करते हैं, ठीक है। उसके लिए हम यहाँ पर एक चीज़ और ऐड करेंगे और फिर हम उसको आगे लेकर जाएंगे। तो अब हम उसको देखते हैं। ओके, सो I thought कि यहाँ पर एक और टेक्स्ट फील्ड ऐड नहीं करते या ड्रॉप या ड्रॉप डाउन बटन ऐड नहीं करते, इंस्टेड मैं आपको टास्क देता हूँ। मैं यहाँ पर आपको डायरेक्ट करके दिखाता हूँ एंड टास्क में आपके लिए ये है कि आप ड्रॉप डाउन मेन्यू ऐड करें एंड then आप मेरे साथ प्रोसेस को फॉलो करें, ठीक है। सो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये मेरा लॉगिन पेज है ना, अब मैं लॉगिन पेज को यहाँ से ख़त्म कर देता हूँ और इसको मैं चेंज कर देता हूँ फॉर एग्जांपल साइन अप ठीक है, साइन अप में मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अब देखें यहाँ पर ना जब यूज़र लॉगिन होता है ना तो हम शेयर्ड प्रेफरेंसेस में डेटा स्टोर कर रहे हैं, बट ऑब्वियसली वो उसको हम लोकल स्टोरेज में नहीं हर हर यूज़र का अपना सेशन होता है ना, तो हर यूज़र के लिहाज से हम उसको नहीं चेक कर रहे। ये एक जेनेरिक ओवरऑल कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको सिखा रहा हूँ। अब यही कॉन्सेप्ट जो है ना वो बैक एंड डेटाबेस, जब आपके पास फायरबेस डेटाबेस के साथ एप्लीकेशन बनाएंगे तो वहाँ पर यूज़ होगा। फिर आपके पास ऑब्वियसली यूज़र का डेटा स्टोर होता है, तो यूज़र के स्टोर डेटा के ऊपर आप फिर एक्शंस परफॉर्म कर देते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर देखें मैंने साइन अप कर दिया और यहाँ पर ये जो मैंने क्लिक है इसको भी मैं कर देता हूँ for example S I G sign up, okay, और इसको मैंने कर दिया sign up. Now what I will do कि यहाँ पर देखें यूज़र का ईमेल मैं ले रहा हूँ, एज ले रहा हूँ, लॉगिन ले रहा हूँ, ठीक है। Now next thing मैं क्या करूँगा कि user for example first time यहाँ पर एक और लेता हूँ type, okay, so for example user type. अब यूज़र की टाइप क्या है यहाँ पर, ठीक है। अब यूज़र की टाइप फॉर एग्जांपल यहाँ पर तीन टाइप की हो सकती है। यहाँ पर मैं कमेंट कर देता हूँ for example admin, okay, admin, user and for example teacher, T E S C H, और यूज़र की जगह यहाँ पर हम कर देते हैं स्टूडेंट, Admin, स्टूडेंट, Teacher. अब नाउ हम ये इमेजिन कर रहे हैं कि यहाँ पर कि यूज़र की जो टाइप है ना वो यहाँ पर आपके पास है फर्स्ट टाइम में जो है वो है स्टूडेंट, S T U student, ठीक है। अब यहाँ पर देखें इस स्ट्रिंग में मैं स्टोर कर रहा हूँ यूज़र की यूज़र टाइप स्टूडेंट, ओके, और इसको मैं सेव कर रहा हूँ सब स्ट्रिंग में। Now what I will do, मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर जाता हूँ लाइब्रेरी फोल्डर में। लाइब्रेरी फोल्डर में यहाँ पर मैं नई डार्ट फाइल क्रिएट करता हूँ, फॉर एग्जांपल यूज़र screen, ठीक है, student screen, S T U student, D E N T student screen, okay, student screen import कर लिया और मटेरियल ऐप, और यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ स्टेटफुल विजेट और student S T U D E student screen, okay. Now अब मैंने कुछ भी नहीं करना, मैंने अपने होम व्यू पे जाना है, होम व्यू, ओके, एंड यहाँ से ये जो विजेट, ये सारा डेटा है ना, यहाँ से ये तमाम डेटा, अब यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा होम होम स्क्रीन का और इसको मैं कर दूँगा स्टूडेंट स्क्रीन में यहाँ पर कॉपी पेस्ट। कॉपी पेस्ट करने के बाद आपके पास पहला एरर आएगा शेयर्ड प्रेफरेंसेस का, तो इसकी आपने इसको कर लेना है, आ, क्या करना है, कॉपी कर लेना है, और सॉरी इसकी इंपोर्ट कर लेनी है पैकेज को, लाइब्रेरी को। नेक्स्ट थिंग आपने क्या करना है, नीचे जाके हम देखते हैं यहाँ पर एरर क्या आ रहा है, या ये एरर आपके पास आ रहा है लॉगिन स्क्रीन, ठीक है। तो अब देखें इस क्लास को भी आप इंपोर्ट कर लें, इंपोर्ट कर लिया एंड then आप यहाँ पर इसको सेव कर दें और अब आप आ जाएं लॉगिन स्क्रीन में। अब देखें लॉगिन स्क्रीन में आपके पास है यूज़र की टाइप क्या है, स्टूडेंट, ओके। तो अब आपने क्या करना है, इसको स्टूडेंट व्यू पे लेके जाना है, S T U student screen, ओके, अब यहाँ पर देखें मैंने इसके ऊपर इसमें क्या कर दिया, अपना email A X I F T A J at the rate of Gmail dot com, okay, and then password again 1 2 3 4 5 6, and then age हमारे पास क्या होगी 1 2 3 4, सॉरी नॉट 25, ठीक है। अब मैंने साइन अप किया, साइन अप के बाद देखिए मैं होम स्क्रीन के ऊपर चला गया हूँ। मैं एक्चुअली गया हूँ स्टूडेंट स्क्रीन के ऊपर, लेकिन क्योंकि यहाँ पर डिज़ाइन सेम था तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ स्टूडेंट व्यू, और स्टूडेंट स्क्रीन में मैंने स्टूडेंट व्यू चेंज किया तो यहाँ पर देखें आपके पास ये हो गया स्टूडेंट व्यू। अब थर्ड चीज़ जो मुझे करनी है वो ये करनी है कि यहाँ पर मैं स्टूडेंट की बताऊँ कि आपकी टाइप क्या है, ठीक है। अगेन आप यहाँ पर आ जाएं स्टूडेंट स्क्रीन में और यहाँ पर आप इसको कर दें type T Y type, okay, and type यहाँ पर आप इसको एम्प्टी स्ट्रिंग कर दें for being, for the time being, और यहाँ पर आप इसको type is equal to S P dot get and यहाँ पर आप इसको स्ट्रिंग में प्रोवाइड कर दें। अब हम चले जाते हैं अपने लॉगिन स्क्रीन पे और इसकी देखें की है यूज़र टाइप, ओके, सो यहाँ पर हम इसको यूज़र टाइप असाइन कर देंगे, okay, and user type assign करने के बाद क्वेश्चन मार्क, अगर इसमें डेटा नल है तो आप इसको एम्प्टी स्ट्रिंग असाइन कर दें, ओके। एंड अब आप जब इसको रन करेंगे तो ये आपको ले जाएगा होम स्क्रीन के ऊपर। अब देखें इस तरह से होम स्क्रीन के ऊपर ले गया, ठीक है। होम स्क्रीन के ऊपर क्यों लेके गया है? क्योंकि अब आप हम चले जाते हैं अपनी Splash screen में, तो यहाँ पर देखा हमने कहा इस लॉगिन है, लॉगिन तो है भाई, क्या अब यूज़र की टाइप क्या है भाई, जो यूज़र लॉगिन है उसकी टाइप क्या है? अब यहाँ पर लॉगिन है, ओके। अब लॉगिन के अंदर फिर हम आ जाते हैं इफ कंडीशन चेक करेंगे। इफ यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, सेकंड स्ट्रिंग क्रिएट करेंगे, string okay user type is equal to S P, S P dot get string, okay, dot get string, okay, and यहाँ पर इसको हम प्रोवाइड करेंगे user type, okay, user type, और अगर ये एम्प्टी है तो हम क्या करेंगे, इसको वो करेंगे एम्प्टी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। If user type, user type is equal to, okay, ये हमने तो गलत कर दिया, हम इसको स्मॉल लेटर में कर देते हैं, user T Y T Y P E, user type, यहाँ पर देखें यूज़र टाइप, और इसमें क्या स्टोर था, लॉगिन में हमने क्या स्टोर करवाया था, स्टूडेंट। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर चेक कर लेंगे if user type is equal to student, okay, तो अब आपने क्या करना है, अगेन 3 सेकेंड वेट करना है, कॉपी कर लिया इसको मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया और इसको मैं ले जाऊँगा स्टूडेंट स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। एल्स में यहाँ पर मैं इसको ले जाऊँगा अगेन होम स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। अब मैंने इसको सेव किया और दोबारा से रन किया तो यहाँ पर देखें इस फंक्शन में आया, यहाँ पर देखा यूज़र लॉगिन है, यस लॉगिन है। क्या यूज़र यहाँ पर उसकी टाइप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट है, वो उसको स्टूडेंट व्यू पे लेके आ गया, ठीक है। अब हम चले जाते हैं स्टूडेंट स्क्रीन में, एंड स्टूडेंट स्क्रीन में अगर आप यहाँ पर देखें, अब मैं अगेन इस रो को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से इसको एज को, ठीक है, स्टूडेंट व्यू में इसको मैंने कॉपी कर लिया, पेस्ट कर दिया, और यहाँ पर मैं टाइप यहाँ पर मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है। सो टी वाई टाइप, यूज़र यूज़र टाइप, और यहाँ पर मैं यूज़र की जो टाइप है, सो फॉर एग्जांपल वो क्या थी, टाइप थी, ठीक है, सेव किया तो ये आपको बता रहा है कि मैं स्टूडेंट हूँ। Okay, now what I will do, अब मैं इसको यहाँ पर लॉग आउट करता हूँ। ओके, अगेन मैं साइन अप लॉग इन में जाता हूँ। ओके, लॉग इन स्क्रीन जो कि अब मेरी साइन अप स्क्रीन बन चुकी है, और यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ Admin. ओके, अब मैंने Admin कर दिया, सॉरी स्टूडेंट है, स्टूडेंट का मैं कर चुका हूँ। अब हम कर देते हैं teacher, for example teacher. Okay, save कर दिया मैंने इसको, और यहाँ पर मैं क्या आया, मैंने यहाँ पर अपना ईमेल प्रोवाइड कर दिया, Asif Taj, okay, Gmail dot com. अच्छा, ये ईमेल वगैरह भी हर किसी का यूनिक होता है, ये बैक एंड डेवलपर मैनेज करता है। यहाँ पर मैं अपना ईमेल ऐड कर रहा हूँ, सो आप इससे कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है। सो एज मेरी 25 अगेन, और इसको मैंने साइन अप कर दिया। ओके, अब आप अगेन देखें तो ये मुझे स्टूडेंट व्यू पे लेके चला गया है, ठीक है। अब अगेन यहाँ पर आपने क्या करना होता है, चेक करना होता है। For example S P dot get string, okay, get string, okay, so get string में क्या user type, user type is equal to teacher. यहाँ पर देखें ये अगर टीचर है तो आप उसको टीचर वाले व्यू पे ले जाएं, एल्स आप इसको एल्स इफ, अगर, अगर एल्स इफ, एल्स इफ में हम आ जाते हैं, else if, if it is student, S T U D E N student, तो आप इसको स्टूडेंट वाले व्यू पे ले जाएं। ओके, एल्स अगर ये उन दोनों में से एक भी नहीं है तो फिर आप इसको किसी और व्यू पे ले जाएं। स्टूडेंट वाले व्यू को मैं यहाँ पर ऐड करवा देता हूँ। ओके, एल्स यहाँ पर हमने कुछ मिस्टेक की है, so let's say you get else if, okay, यहाँ पर else if, okay, and then यहाँ पर again else, okay, so what is the mistake I am doing, या this one actually, okay, so यहाँ पर मैंने ब्रैकेट गलत ऐड कर दी थी। ओके, देन अगेन यहाँ पर टीचर, तो अब हमने यहाँ पर टीचर वाला व्यू अगेन आप यहाँ पर आ जाते हैं। इसको मैंने एक और स्क्रीन क्रिएट कर लेता हूँ डार्ट फाइल, और यहाँ पर मैं कर देता हूँ teacher, for example teacher T E S teacher view, okay, teacher screen, okay, again import कर लिया मटेरियल लाइब्रेरी, और इसको मैंने कर दिया स्टेटफुल, और यहाँ पर मैं कर रहा हूँ टीचर स्क्रीन। ओके, अगेन मैं जाता हूँ अपनी स्टूडेंट स्क्रीन, और यहाँ से ये तमाम डेटा जितना भी मेरा डेटा है ना मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ से सारा मैंने ये कॉपी कर लिया, ओके, स्टूडेंट से, और इसको मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया एज इट इज़, ठीक है। मैंने पेस्ट करने के बाद Shared Preference की क्लास को इंपोर्ट कर लिया। इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पर मैं इसको कह रहा हूँ आपके teacher view, okay, and teacher view में अगर मैं इसको लॉगिन वाली क्लास को भी इंपोर्ट कर लूँगा, कर लिया। अब मैं जाता हूँ अपनी Splash screen के ऊपर, और यहाँ पर मैं चेक करूँगा अगर स्टूडेंट है तो स्टूडेंट पे चला जाए, एल्स इफ अगर यहाँ पर यूज़र की टाइप जो है वो इज़ इक्वल टू Teacher है तो टीचर पे चला जाए, एल्स होम व्यू पे चला जाए, ठीक है। सो ये है हमारा होम व्यू और यहाँ पर हम इसको प्रोवाइड कर देते हैं टीचर स्क्रीन, ठीक है, टीचर स्क्रीन पे चला जाए। इसको मैंने कॉपी अगेन रन कर दिया तो now you will see कि जब यहाँ पर ये चेक करेगा कि, कि इसकी यूज़र टाइप टीचर, टीचर की है तो ये देखें ये टीचर पे आ गया और वो अगेन सारा डेटा उसके अगेंस्ट आपको शो हो रहा है। अब मैं इसको लॉग आउट करता हूँ एंड आपके लिए टास्क ये है कि आप यहाँ पर यूज़ करें आ, क्या कहते हैं drop down, okay, and drop down में आप तीन ऑप्शन ऐड करें। जो भी ऑप्शन यूज़र सेलेक्ट करता है, फॉर एग्जांपल उसमें आप तीन ऑप्शन दे दें, teacher, student and teacher, student and next जो मैंने कमेंट में लिखा हुआ था, ठीक है। अब जो भी ऑप्शन यूज़र सेलेक्ट करता है आप उसको shared preference में स्टोर करें और फिर अगेन यहाँ पर मैंने सब कुछ ऑलरेडी हैंडल किया हुआ है, सिर्फ आपने यहाँ पर shared preference में इसको स्टोर करना है। स्टोर करने के बाद आप यहाँ पर लॉगिन जो मेरी साइन अप स्क्रीन बन चुकी है अभी, ठीक है, यहाँ पर उसको जब आप जो भी डेटा टाइप प्रोवाइड करेंगे, डेटा टाइप आप नीचे प्रोवाइडेड में चेक कर लें कि क्या डेटा टाइप है, उसके अकॉर्डिंगली उसको साइन अप पे स्क्रीन करने के बाद उसको वहाँ पर ले जाएं और then again आप मेरे साथ सेम प्रोसेस को फॉलो करें, ठीक है। सो ये था chapter number 9 and believe me, believe me, uh, this chapter is so important, so important that you won't understand right now. इसकी importance को आप understand नहीं करेंगे until unless जब आप प्रोफेशनल एप्लीकेशंस बनाते हैं, जब आप रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस बनाते हैं जहाँ पर आपको यूज़र का सेशन मैनेज करना होता है। अब देखें यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हम यूज़र का सेशन मैनेज कर रहे हैं बट आपको फील नहीं हो रहा। फील इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि आप यहाँ पर वो ना एक्चुअली वो सर्वर के साथ हमारी इंटरेक्शन नहीं है, लेकिन यहाँ पर यूज़र का हम प्रॉपर सेशन मैनेज कर रहे हैं, हम यूज़र को चेक कर रहे हैं वो लॉगिन है तो हम उसको उसके व्यू के ऊपर लेकर जा रहे हैं, फिर उस यूज़र से रिलेटेड उसका डेटा भी फेच कर रहे हैं, ठीक है। सो अगेन हमने पूरी एक एप्लीकेशन बना ली है जिसमें हम हमने साइन अप का पूरा प्रोसेस कंप्लीट किया है, उसका सेशन चेक कर रहे हैं Splash screen पे, क्या वो लॉगिन है, नहीं है लॉगिन तो क्या करना चाहिए, लॉगिन है तो क्या करना चाहिए। इसके अलावा अगर उसकी यूज़र की टाइप क्या है, वो कौन से टाइप का यूज़र है, टीचर है, स्टूडेंट है या नॉर्मल यूज़र है, तो फिर हम उसको उसके अकॉर्डिंगली हम उसको मैनेज कर रहे हैं, ठीक है। सो सो सी हमने कितने ज़्यादा कॉन्सेप्ट सीखे हैं। अब अगेन सम अप करता हूँ इसको यहाँ पर, और सम अप करने में मैंने आप लोगों को इस चैप्टर में क्या क्या सिखाया है वो सब मैं आपको सम अप कर देता हूँ। हमने Splash screen सीखी, Splash screen क्या होती है, क्यों ज़रूरी है, Splash screen से आप क्या कर सकते हैं। देन हमने initState function के बारे में बात की। देन हमने जनरल फंक्शंस के बारे में बात की कि फंक्शंस की टाइप्स कितने किस्म की होती हैं, एक नल, एक वॉइड होता है और एक जो रिटर्न, जिसकी वो फंक्शंस जिनकी कोई ना कोई रिटर्न टाइप होती है। फिर हमने फ्यूचर फंक्शंस के बारे में बात की और उनकी रिटर्न टाइप के बारे में बात की। फिर मैंने आपको शेयर्ड प्रेफरेंसेस के बारे में बताया। फिर शेयर्ड प्रेफरेंसेस में मैंने आपको सारे डेटा टाइप्स को स्टोर करना सिखाया। फिर मैंने उन डेटा टाइप को जो हमने वैल्यू स्टोर की उसको फेच, उससे फेच करना सिखाया, ठीक है। फेच करने के बाद फिर मैंने आपको सिखाया कि आप किस तरह से इंडिविजुअली एक की से आप डेटा फेच कर सकते हैं या उसको रिमूव कर सकते हैं या स्टोर कर सकते हैं। एंड then फिर मैंने आपको सिखाया कि आप किस तरह से आप, आप कंप्लीट शेयर्ड प्रेफरेंसेस को यूजिंग क्लियर प्रॉपर्टी के थ्रू आप उसको क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। एंड then आपको मैंने लास्ट में फिर एक एप्लीकेशन बनाई, रोल बेस्ड एप्लीकेशन, जिसमें हमारे पास तीन एक्टर्स थे एक एप्लीकेशन के, जिसमें एक नॉर्मल यूज़र था, एक हमारे पास स्टूडेंट था, एक हमारे पास टीचर था। और उन तीनों को फिर मैंने आपको साइन अप करना सिखाया और फिर उसका सेशन हमने मैनेज किया कि अगर कौन सा यूज़र लॉगिन है, किस टाइप का यूज़र लॉगिन है, तो उसका फिर हमने डेटा मैंने आपको फेच करना सिखाया, उसको फ्रंट एंड पे शो करवाना सिखाया, ठीक है। अब देखें, ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन जब आप एप्लीकेशन बनाएंगे ना फ्यूचर में, तो आपको इसको जब अगर आपने इस वीडियो को देखा हुआ होगा तो आपको कोई इशू नहीं होगा उस एप्लीकेशन को बनाने को बनाने में। अगर आपने नहीं देखी भी हो, अगर आपने नहीं देखी भी होगी वो वीडियो तो आपको बहुत इशू होगा। सो आई होप कि मैंने इस प्रॉपरली सम अप कर दिया है। सो अगेन लास्ट में अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और अगर अब आपने यहाँ तक वीडियो देख ली तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। इसके अलावा आप मेरी फेसबुक कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पर मैं लाइव आता हूँ, आप लोगों के क्वेश्चन आंसर्स को आंसर करता हूँ। एंड वैसे भी हम थोड़ी गपशप लगाते रहते हैं, आप लोग अपने प्रॉब्लम्स मेरे साथ शेयर करते हैं। इसके अलावा अगर अभी तक आपने linkedin के ऊपर मेरे साथ नहीं कनेक्ट तो linkedin के ऊपर ज़रूर कनेक्ट हो, हो जाएं, मेरी कम्युनिटी ज्वाइन कर लें जहाँ पर मैं आपके साथ आ, वैसे भी कोई ना कोई अपडेट शेयर करता रहता हूँ। And yeah thank you so much from this chapter. And again जो फ्यूचर वाले चैप्टर आ रहे हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा आपको मज़ा आने वाला है, क्योंकि अब हम सीखेंगे प्रैक्टिकल चीज़ें सर्वर के साथ। हम अभी हम नेक्स्ट चैप्टर से हम सर्वर साइड को देखेंगे कि flutter में सर्वर साइड किस तरह से मैनेज किया जाता है, सर्वर साइड से रिलेटेड चीज़ों को देखेंगे और आपको मज़ा आएगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम आप रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस में रियल टाइम डेटा सर्वर से फेच करेंगे तो फिर आपको ऑब्वियसली इसमें अकॉर्डिंगली मज़ा आएगा, ठीक है। So thank you so much for watching this video and I will see you in the next one.